हे देयर एवरीवन, मेरा नाम तौसीफ़ है और ये hotel booking website की ट्वेंटी फोर्थ वीडियो है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने रेटिंग एंड रिव्यू सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया था एंड इन दिस वीडियो हम काम करने वाले हैं Filters पर। हम यहाँ पर Filters किस तरीके से अप्लाई करेंगे रूम्स पेज पर उसको सीखेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ एक प्री रिक्विसाइट है कि आपको डीबगिंग आनी चाहिए, ठीक। So let's get started with the video. इस वक्त हम जैम्प में एच टी डॉक्स फोल्डर के अंदर एच बी वेबसाइट नाम के फोल्डर में हैं। इधर आ जाते हैं अपने वेब ब्राउज़र पे। यहाँ पे देखिए हमें करना क्या है, जितने भी Filters हैं, ये जितने भी ऑप्शंस हमारे पास हैं, इनको हमें वर्किंग स्टेज में लाना है। यानी कि अब हम जब ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे गेस्ट एंटर करेंगे या फिर जो है चेक इन और चेकआउट एंटर करेंगे, तो हमारा डेटा फिल्टर होकर हमें दिखना चाहिए, ठीक है। तो ये जितना भी रूम का डेटा है हमारा, इससे पहले हमने सोचा था कि यहाँ पर हम सिंक्रोनस रिक्वेस्ट भेजते हैं, यानी कि जितनी बार भी आप कोई ऑप्शन सेलेक्ट करते, ठीक है, आपको यहाँ पे नीचे एक अप्लाई बटन दे देते हैं, उस पर आप क्लिक करते हैं, देन पेज रिफ्रेश होता, देन डेटा आपको फिल्टर होकर दिखता, ठीक है। लेकिन अब हम इस चीज़ को एसिंक्रोनसली करना चाहते हैं। एसिंक्रोनसली यानी कि एजैक्स की हेल्प से बैकग्राउंड में हम चाहते हैं आप बस यहाँ पे filter check in checkout date दे दो, बैकग्राउंड में डेटा रिक्वेस्ट होगा एंड देन इसके बाद ये फिल्टर होकर दिखने लगेगा, ठीक। तो बेसिकली हम ये चीज़ चाहते हैं। यहाँ पर हम कोई भी अप्लाई बटन वगैरह नहीं देना चाहते हैं जिससे आप ऑप्शंस को सेलेक्ट करने के बाद अप्लाई पे क्लिक करो तब ये फिल्टर हो, ठीक। तो यहाँ पे थोड़े बहुत चेंजेस हमें करने पड़ेंगे पहले, लेकिन काम हो जाएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ पे आ जाते हैं वी एस कोड में, रूम्स वाले पेज पे आ जाएंगे हम अपने फ्रंट एंड के। यहाँ पे देखिए ये रही हमारी PHP स्क्रिप्ट। ओके, इसको कोलैप्स कर देते हैं। नीचे यहाँ पे एक स्क्रिप्ट टैग ले लेते हैं। इस स्क्रिप्ट टैग में हमें एक फंक्शन बनाना है जो रूम्स को फेच करेगा एसिंक्रोनसली। देन यहाँ पे एजैक्स का कोड भी हमें लिखना है। तो बेसिकली हमें ज़्यादा कोड इस बार चाहिए नहीं। इसको कॉपी कर लेते हैं, इधर ला के रख देते हैं, इसको लिख देते हैं गेट। हमें इस बार गेट रिक्वेस्ट मारनी है एजैक्स फोल्डर के अंदर रूम्स वाली एक फ़ाइल पे। देन इसके बाद यहाँ पे X H R dot on load एक फंक्शन को कॉल करेगा, then X H R dot send, यहाँ पे हम सेंड करेंगे रिक्वेस्ट को अपनी। इस बार हम गेट रिक्वेस्ट करने वाले हैं। एंड एक चीज़ और चाहिए हमें, X H R dot on process या on progress, sorry, which is a function. ये एक लोडर दिखाएगा हमें। सो बेसिकली ऊपर आ जाएंगे, ये जो डिव है जिसके अंदर पूरा रूम का डेटा हम फेच करा के डिस्प्ले करा रहे हैं, इसके अंदर एक आईडी दे देते हैं रूम्स डैश डेटा। सो नीचे आ जाएंगे, एक लेट वेरिएबल ले लेते हैं रूम्स अंडरस्कोर डेटा नाम का, document dot get element by I D rooms dash data. तो इसके थ्रू हम एक्सेस कर लेंगे। एंड देन यहाँ पर हम करेंगे क्या, सिंपली Rooms data dot inner H T M L equals to this dot response text, जो भी आएगा हम उसको बस यहाँ पे एको करा देंगे। देन अभी हमने इस फंक्शन को कॉल नहीं किया, यानी कि ये कुछ भी नहीं करेगा अभी। तो हमें करना क्या है, ये जो PHP स्क्रिप्ट है इसको हमें कट पेस्ट करना होगा किसी दूसरी जगह पे। तो यहाँ पे एजैक्स में एक फ़ाइल बना लेते हैं, इसका नाम लिख देते हैं rooms dot P H P। इसके अंदर कुछ बेसिक कोड हमें कॉपी पेस्ट करना होगा। यहाँ पे ये कोड कॉपी कर लेते हैं, या वेट इसको बंद कर देते हैं। प्रोफाइल कैंसिल, कैंसिल बुकिंग का कोड छोटा सा था, ये कॉपी कर लिया, यहाँ पे किया पेस्ट। Then PHP script को क्लोज़ कर देंगे। सेशन की ज़रूरत है ही हमें, डेट एंड टाइम की वैसे ज़रूरत नहीं है इस बार हमें। देन इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे एक इफ़ ब्लॉक, इस सेट चेक करना डॉलर अंडरस्कोर गेट में एक इंडेक्स आ रहा है क्या, फेच अंडरस्कोर रूम्स नाम का। तो यहाँ पे हमें करना क्या होगा, एक क्वेश्चन मार्क लगा के फेच रूम नाम का इंडेक्स भेजना रहेगा। देन इसके बाद हमें क्या करना है, अब देखिए ये जो कोड है हमारा PHP स्क्रिप्ट का, इसे पूरे को उठाकर हमें यहाँ पे रखना होगा, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं, एक एक करके या तो आप उठा लो या पूरा इसको कोलैप्स करके ही हटा दो। ये वाइल को कोलैप्स करेंगे, यहाँ से कट किया, इधर लाकर पेस्ट कर दिया। अगर इसका इंडेंट ख़राब होता है तो पहले इंडेंट पे फोकस करना है, इधर उधर मत भागना। जैसे अभी के लिए तो यहाँ पे इंडेंट नहीं ख़राब हुआ, पूरा हम देखते हुए चले आ रहे हैं, ठीक है। चाहो तो एक एक को कोलैप्स करके चेक कर लो, इंडेंट ख़राब नहीं हुआ है। सो ये चीज़ पे ध्यान देना, इंडेंट कभी भी ख़राब हो तो कोशिश करो पहले इंडेंट ठीक करो, वरना कोई भी चीज़ डीबग करने में बहुत दिक्कत हो जाएगी। सो इतना हो गया। देन इसके बाद इसको सेव कर देते हैं और इसका आउटपुट फ़िलहाल के लिए देखते हैं। तो रिफ़्रेश करने पे हमारा रूम्स कार्ड पूरा गायब हो गया। देन इसके बाद हम यहाँ पे करेंगे क्या कि फेच फंक्शन को वैसे कॉल तो करें, ये जो फेच रूम्स है इसको कॉल तो करेंगे, लेकिन यहाँ पे अभी देखिए हम कोई भी चीज़ शायद एको नहीं, अच्छा करा तो रहे हैं एको, लेकिन इस तरीके से एको नहीं कराना हमें, वेट, क्योंकि अब यहाँ पे जब रूम फेच होगा तो हम चाहते हैं कि रूम काउंटिंग के अकॉर्डिंग फेच हो, है ना। हम नहीं चाहते हैं बस रूम ऐसे ही फेच होना शुरू हो जाए। अगर हो सकता है कई बार ऐसा होगा कि जब हम Filters लगाएं तो हमें कोई भी रूम ना मिले, है ना। तो हम यहाँ पे एक काउंट अंडरस्कोर रूम्स नाम का वेरिएबल लेके उसको ज़ीरो से इनिशलाइज कर दे रहे हैं, काउंट नंबर ऑफ रूम्स। बाकी की क्वेरी ऐसे ही लिखी रहने देते हैं, बस एक चीज़ की दिक्कत होगी आई थिंक यहाँ पे, ये जो शटडाउन वाला फीचर है, शटडाउन वाले फीचर में अगर आप ध्यान दो तो ये जो सेटिंग्स आर वाला वेरिएबल है ये दिक्कत दे देगा, ठीक है, क्योंकि सेटिंग्स आर वाला जो वेरिएबल है ये हम लिंक्स वाले पेज से ला रहे थे जो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। इसका काम था ये देखना कि हाँ सेटिंग्स में जो शटडाउन वाला इंडेक्स है वो ट्रू है या नहीं। सो बेसिकली हमें करना क्या होगा, इसे कॉपी करना होगा। ये एक काम करते हैं, ये इतना कोड कॉपी कर लेते हैं, फिर बताते हैं आपको क्या करना है। ये पांच लाइन जो भी है कॉपी किया।
इधर काउंटिंग रूम के बाद पेस्ट कर दिया। हमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स फेच नहीं करनी है, कॉन्टैक्ट्स आर भी हमें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ इतनी तीन चीज़ें चाहिए। देन इसके बाद यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ वन इस तरीके से हमने लिखा है और यहाँ पे इस तरीके से सारी चीज़ें की है, इसको हम थोड़ा सा चाहे तो और शॉर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक, एक कमेंट डाल देते हैं, fetching settings table for shutdown value, या to check shutdown is on, to check website is shutdown और नॉट। यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा कमेंट इस वजह से यूज़ करेंगे क्योंकि हम चाहेंगे कि चीज़ें एकदम क्लियर है आपको, क्योंकि हो सकता है ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग वीडियो हो आपके लिए। एस आर नंबर यहाँ पे डायरेक्टली वन लिख देते हैं, कोई मतलब नहीं है यहाँ पे चीज़ों को ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने का। देन इन वैल्यूज़ को, ये जो वेरिएबल है इसको हटा दिया हमने। यहाँ पे MySQL query फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं है जो यूज़र से लेके दी जा रही है। तो यहाँ पर हम इसको नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे वैसे पहले डॉलर कॉन पास होगा, dollar con comma this. Then इसके बाद यहाँ पे query for rooms, room cards. In case अगर आप ये नहीं करते तो एरर कहाँ पे आप देखते, एज सेम यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट आई दबाते आपको नेटवर्क पे आना पड़ता, यहाँ पे आपको एरर्स देखने को मिलती, ठीक है। यहाँ पे आप जब रिस्पॉन्स वगैरह देखते तो आपको समझ में आ जाता खुद ही कि हाँ अनडिफाइंड वेरिएबल सेटिंग्स आर, ठीक है। इस तरीके से आपको एरर मिलती। तो एरर को पढ़ो, उसकी मीनिंग समझो, खाली सोचो मत ये एरर है, ठीक है। सो ये चीज़ एज इट इज़ रहने वाली है, एफ ई ए क्यू ये भी एज इट इज़ रहने वाला है। यहाँ पे इस पूरे डेटा को जो हम एको करा रहे हैं उसको एक वेरिएबल में स्टोर करने वाले हैं। तो इस वेरिएबल का नाम ले लेते हैं चाहे आउटपुट वेरिएबल। तो यहाँ पे ही ले लेते हैं dollar output is equals to blank and output count number of rooms and output variable to store room cards. तो बाय डिफ़ॉल्ट आउटपुट ब्लैंक रहेगा। सो यहाँ पर हम करेंगे क्या कि ये जो एको करा रहे हो आप, इसकी जगह पे इसको पहले ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे एको की जगह लिख देते हैं हम लोग dollar output equals to double quotes. अब देखिए इसके वजह से ये इतना हिस्सा पूरा एरर में आ गया। अब ये एरर में क्यों आया पता है, वो भी बताते हैं आपको। यहाँ पे डेटा जो लिखा हुआ है इसको भी डबल कोट कर देते हैं, ठीक। तो double quote open, double quote close. अब डबल कोट्स के अंदर आप मल्टीपल डबल कोट्स नहीं लगा सकते, आप सिर्फ सिंगल कोट्स लगा सकते हो। तो हो सकता है आधे से ज़्यादा लोग इसी में एरर को देख के ही हो सकता है शायद ये वीडियो क्विट भी करते हैं, ठीक। तो आपको समझना है कि कैसे इसको सॉर्ट करना है। तो आपको इसको रिप्लेस करना है, कंट्रोल एफ से इसको सेलेक्ट कर लो, कंट्रोल एफ से फाइंड करो, देन यहाँ पे रिप्लेस कर दो। हर एक डबल कोट को सिंगल कोट से बस रिप्लेस करते जाना, ठीक है। आपको बस एंटर एंटर प्रेस करते रहना है तब तक जब तक जहाँ तक कि जो भी डबल कोट्स हैं उनको आपको सिंगल कोट्स में कन्वर्ट करना है। तो बेसिकली ये ये एंड एवरीथिंग इज़ डन।
देखो पूरा कोड एकदम ठीक हो गया, कोई कहीं दिक्कत आएगी नहीं, सारे जो रेड लाइन्स अंडरलाइन्स आ रही थी सब गायब हो गई। हम जब भी इस लूप के एकदम एंड पे आएंगे तो हम चाहते हैं जो काउंट रूम्स है उसकी वैल्यू इंक्रीमेंट कर सकें। अब इसको एकदम एंडिंग में इसलिए लगा रहे हैं कि कई बार ऐसा होगा कि ये जो वाइल लूप है ना, ये जो मेन वाइल लूप है, इसके कई स्टेप्स को हम स्किप कर देंगे जो भी क्राइटेरिया के हिसाब से हमारे नहीं बैठेगा। जैसे फैसिलिटीज़ के अकॉर्डिंग अगर कोई चीज़ हमें नहीं मिलती है तो हमें उसे स्किप करना पड़ेगा, उस रूम के डेटा को स्किप करना रहेगा, ठीक। तो उसको भी अभी हम देखेंगे, आपको क्लियरली और अच्छे से समझाएंगे। देन देन ये जो लूप है पूरा, एक चीज़ हम देख लें पहले, यहाँ पे आउटपुट डॉट इक्वल्स टू लगेगा, ध्यान दीजिएगा आउटपुट डॉट इक्वल्स टू। तो अगर ये नहीं लगाएंगे तो सिर्फ एक ही रूम कार्ड देखने को मिलेगा हमें, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक चीज़ चेक करेंगे कि if dollar count rooms greater than zero, अगर ये ज़ीरो से ग्रेटर है, ठीक, तो एको कर दो क्या, डॉलर आउटपुट वेरिएबल। एल्स हम चाहते हैं आप एको कर दो एक एच वन टैग या एच थ्री टैग ले लेते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा एच वन। यहाँ पे लिख देंगे नो रूम्स फाउंड या नो रूम्स टू शो। इसमें कुछ क्लास दे देते हैं जिससे ये सही से थोड़ा दिखेगा। यहाँ पे टेक्स्ट डैश सेंटर कर देते हैं एंड टेक्स्ट डैश डेंजर कर देते हैं। इधर आके रिफ़्रेश करेंगे तो अभी तो कुछ होगा नहीं क्योंकि ये जो फंक्शन हमने कॉल नहीं किया है। चेक कर लेते हैं, फेच रूम्स फंक्शन को कॉल करो, रिफ़्रेश किया, देखिए सारा का सारा डेटा जो भी था, जितने भी रूम्स थे सब आ गए, हम लोग को दिख रहे हैं। आई होप यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। देन कोई भी दिक्कत अगर आती है तो सिंपल सा आंसर है इसका, ये है रिक्वेस्ट आपकी, इस पर क्लिक करना, पेलोड आपको दिख रहा है कि आप क्या भेज रहे हो, हेडर्स देख लेना, यहाँ पे प्रीव्यू में आ जाना। प्रीव्यू में अपने आप वो एरर, वो वेरिएबल का जो भी, मान लीजिए कोई वेरिएबल अनडिफाइन है या कुछ भी है, वो आपको यहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये रहा पूरा ऐसे रिस्पॉन्स का कोड। देन वापस आ जाते हैं ज़रा इधर। अब इतना तो हो गया, अब क्या करना है हमें, यहाँ पे आ जाते हैं ज़रा ऑन प्रोग्रेस। जब भी ये प्रोग्रेस में रहेगा तो हम चाहते हैं यहाँ पे लोडर दिखे। तो लोडर अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने कंफर्म बुकिंग में देखिए यहाँ पे ये जो फॉर्म नहीं बनाया था हम लोगों ने, यहाँ पे एक लोडर भी लगाया था। सो इस लोडर को कर लेते हैं कॉपी, यहाँ पे काम करते हैं, पहले पेस्ट करके देखते हैं, नॉर्मली पेस्ट कर देते हैं। इस आईडी को फ़िलहाल के लिए थोड़ा सा चेंज कर देते हैं जिससे हमारा डेटा ना दिखे, सिर्फ हमें लोडर दिखे। ओके, लोडर नहीं दिख रहा हमें, डिस्प्ले नन यहाँ पे लगा हुआ था, इस वजह से ये लोडर नहीं दिख रहा था। एंड एक काम करते हैं, इसको एक आईडी भी दे देते हैं लोडर। ये लोडर कुछ इस तरीके से दिख रहा है। सो एक काम करते हैं, इसको सेंटर में अलाइन करने की कोशिश करते हैं। इधर आ जाते हैं, इसमें लिख देते हैं एम एक्स डैश ऑटो, तो ये लेफ़्ट और राइट साइड की जो मार्जिन है उसे ऑटो कर देगा। ओके, ये असल में आई थिंक ये स्पेसेस कम ले रहा होगा ना, आई थिंक, रुक जाओ चेक करें पहले ये क्या है डिस्प्ले।
Margin bottom light display inline block है, ओके ठीक है। इसे कर देते हैं D block, D dash block. तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक। तो हमें क्या करना है, बस अब इसी को कट करना है, यहाँ पे इसे हटाना है, इसे वापस सही कर देना है रूम्स डेटा। यहाँ पर हम करेंगे क्या, rooms data dot inner H T M L equals to, यहाँ पे बैकटिक लगाने वाले हैं हम, इसमें कॉपी करके पेस्ट कर दिया। देन इसके बाद सेव करते रिफ़्रेश किया हमने, तो अभी तो लोडर हमें देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट इतनी तेज़ी से हो रही है कि आपको लोडर देखने का मौका ही नहीं मिल रहा, ठीक। लेकिन आप अगर चाहते हो कि आप अपने नेट को स्लो अगर ये होता है तो कैसे देखते हैं, तो यहाँ पे देखिए नेटवर्क टैब में नो थ्रॉटलिंग का ऑप्शन है। यहाँ से आप इसकी थ्रॉटलिंग को कंट्रोल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हमने स्लो थ्री जी कर दिया। अब मान लीजिए इसको हम रिफ़्रेश करेंगे, देखिए ये स्लोली काम कर रहा है एंड यहाँ पे हो सकता है आपको लोडर देखने को मिले अब, ठीक। तो इस तरीके से लोडर दिखेगा बेसिकली यहाँ बीच में। तो वापस इसे नो थ्रॉटलिंग पे कर देते हैं, हम नहीं चाहते हैं ऐसा कुछ हो भी। नेक्स्ट आ जाते हैं हम इधर ऊपर, ये रहा Filters. सो Filters पे हमें करना क्या है समझ लेते हैं। पहले चेक अवेलेबिलिटी वाला जो हेडिंग है ये, इसके बगल में हम चाहते हैं पहले तो एक बटन दिखाना रीसेट वाला। सो, इसको हम कट कर लेते हैं, एक स्पैन टैग में डाल देते हैं। देन यहाँ पे हमें चाहिए एक बटन, बटन यहाँ पे ले लेते हैं, इसमें लिख देते हैं रीसेट। बटन में कुछ क्लासेस होने वाली हैं जैसे कि B T N, B T N S M. यहाँ पे टेक्स्ट हम करना चाहते हैं सेकेंडरी। इसके बाद हमें पता है इसका अलाइनमेंट थोड़ा सा बिगड़ने वाला है क्योंकि ये स्पैन टैग और बटन टैग है, जिसकी वजह से जो यहाँ पे देखिए अलाइनमेंट इसका ओके ठीक ही दिख रहा है वैसे, लेकिन स्पेसेस की फिर भी दिक्कत होगी। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम D block align item center, then इसके बाद यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन। रिफ्रेश किया हमने, अभी भी ऐसे ही दिख रहा है। ओ सॉरी, ये डिस्प्ले फ्लेक्स होगा, सॉरी डी ब्लॉक नहीं होगा, ये फ्लेक्स होगा। तो ये कुछ इस तरीके से अब दिख रहा। हम इस बटन को हर टाइम नहीं दिखाना चाहते हैं, यहाँ पर हम एक क्लास ऐड कर देते हैं डी डैश नन। ये बटन क्या हो जाएगा, हिडन हो जाएगा, ये नहीं दिखेगा। अब इसे कब दिखाना होगा उसके लिए हमें इस बटन को फेच भी करना होगा, तो इसको एक आईडी दे देते हैं। यहाँ पे आईडी दे देंगे C H K avail B T N, ठीक है, क्योंकि ये रीसेट बटन है, चेक अवेलेबिलिटी का बटन है, हम्म, तो इसलिए यहाँ पर हम यहाँ पे ये आईडी दे दी है। आप चाहो तो यहाँ पे भी कमेंट डाल दो, अगर आपको चीज़ें समझने में दिक्कत होगी तो इस तरीके से आप चाहो तो कमेंट डाल दो पूरा, ये चेक अवेलेबिलिटी का लॉजिक है। देन यहाँ पे ये जो चेक इन और चेकआउट इनपुट फील्ड्स हैं, इसके अंदर हम कुछ चीज़ें देना चाहते हैं, जैसे कि क्या, पहला तो नेम हो जाएगा, इसका नाम होगा चेक इन, देन इसका नेम हो जाएगा चेकआउट।
अब हम चाहते हैं कि जब भी ये दोनों चीज़ें चेंज हो, ठीक, तो हम चाहते हैं एक फंक्शन कॉल हो। जैसे हम लोगों ने यहाँ पे किया था कंफर्म बुकिंग पे, हम जो भी हमारी जो चेक इन और चेकआउट डेट थी जब भी वो चेंज होती तो एक फंक्शन कॉल होता था। सेम काम यहाँ पे हमें करना है। तो यहाँ पे C H K underscore avail filter नाम का एक फंक्शन कॉल कर देंगे हम। ये भी हमने बनाया नहीं है, बना लेंगे। इस तरीके से ये फंक्शन कॉल हो जाएगा। चेक इन चेकआउट जब भी चेंज होगा तो ये फंक्शन कॉल होगा, ठीक। अब इस फंक्शन को हमें बनाना है, तो हम यहाँ पे करेंगे क्या, नीचे आ जाएंगे, फेच रूम से पहले ही इस फंक्शन को क्रिएट कर लेंगे। ये क्या करेगा, ये इन दोनों को फेच करेगा और देखेगा कि क्या दोनों फील्ड्स एम्प्टी नहीं हैं। अगर दोनों चीज़ें एम्प्टी नहीं हैं तो हमारा ये क्या करेगा, इस फेच वाले रूम को हम फिर से कॉल करेंगे। बस इस बार होगा क्या कि हमारी दो वैल्यूज़ एक्स्ट्रा जाएंगी, ठीक है, जिसके अकॉर्डिंग डेटा हमारा फिल्टर होगा। तो पहले काम करते हैं, इनको फेच कर लेते हैं इनके नेम के बिहाफ पे, और बाकी का डेटा कोलैप्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे करेंगे क्या हम, लेट एक काम करते हैं, ये जो नेम हमने दिया है इसको आईडी कर दो। नेम का काम ही क्या है अभी, हम कोई फॉर्म तो यूज़ कर नहीं रहे हैं, इसको आईडी कर दो। यहाँ पे let check in is equals to document dot get element by ID. इसी तरीके से चेकआउट के लिए हम करेंगे। देन इसके बाद यहाँ पे इसको नीचे फैच कर लेते हैं कि हमने कहा चेक करना कि जो चेक इन डॉट वैल्यू है नॉट इक्वल्स टू एम्प्टी है। एंड एक चीज़ और चेक कर लेना कि चेक इन के साथ साथ क्या चेकआउट भी नॉट इक्वल्स टू एम्प्टी है। इट मीन्स कि दोनों चीज़ें एम्प्टी नहीं होंगी तभी हमारा ये फंक्शन कॉल होना चाहिए। इसके अंदर ये जो फेच रूम्स वाला फंक्शन है। अब हो सकता है आप एक चीज़ पूछो कि इससे होगा क्या। जैसे यहाँ पर कंट्रोल आर, इसकी वैल्यू जैसे ही हमने चेंज की तो अभी देखिए fetch room, okay fetch room function call हो गया। ओके चेक करने देते हैं, check, okay checkout dot value नहीं लिखा हमने, रिफ्रेश किया, चेंज किया, देखिए सिंगल रिक्वेस्ट पड़ी हुई है अभी भी। अब इसको चेंज करेंगे तो ही होगा, ठीक है। तो दोनों वैल्यूज़ एम्प्टी नहीं होंगी तभी हमारे जो फंक्शन कॉल है वो होगी, वरना नहीं होगी। सो फंक्शन कॉल होने से हुआ ही क्या, तो अब हम यहाँ पे करेंगे क्या, ये जो फेच रूम्स है इसमें थोड़े से चेंजेस हमें और करने हैं। हम एक वेरिएबल ले लेते हैं let C H K avail JSON dot stringify. अब यहाँ पे हम जेसन डेटा को भेजने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर आपको जेसन के बारे में ज़्यादा आइडिया नहीं है तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके बारे में पढ़ लो। बहुत छोटी-छोटी वीडियोस हैं और बहुत ही मीनिंगफुल हैं, ठीक है। और जेसन की इंपॉर्टेंस आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी कि क्यों जेसन को यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे हम स्ट्रिंगिफाई करेंगे एक ऑब्जेक्ट को, ठीक। हम एक ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे एक वैल्यू होगी चेक इन, जिसकी वैल्यू हो जाएगी check in dot value comma check out dot checkout dot value. अब इसको समझाते हैं कि यहाँ पे हो क्या रहा है। जब यही यहाँ पे करना था तो आपने ये क्यों किया? तो बेसिकली जितनी बार भी चेक इन और चेकआउट चेंज होगा तो हम चाहते हैं ये फंक्शन कॉल हो, लेकिन इस फंक्शन को कॉल होने का एक क्राइटेरिया भी तो है कि दोनों वैल्यूज़ एम्प्टी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, तभी आपकी फंक्शन कॉल होनी चाहिए, वरना हर बार जितनी बार भी चेंज करने पर अगर हम फेच रूम को कॉल कराएंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे फंक्शन कॉल्स को कम कर रहे हैं। जैसे आप मान लीजिए यहाँ पे ये रीसेट कर दिया हमने, इसको क्लियर कर दिया, आपने यहाँ पे चेकआउट दे दिया, चेक इन नहीं दिया, तो क्या फंक्शन कॉल होनी चाहिए थी? सही तरीका क्या है? नहीं होनी चाहिए थी। जब तक आप दोनों नहीं दे देते तब तक नहीं होनी चाहिए। तो बस यहाँ पे सेम यही काम किया है हमने, ठीक। और जब भी फंक्शन कॉल हो तो हम एक चीज़ और भी चाहते हैं कि जब फंक्शन कॉल होगी तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारा रीसेट बटन है वो दिख जाना चाहिए हमें। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, रीसेट बटन को एक्सेस करेंगे। अभी देखिए हमने यहाँ पे सिर्फ डेटा तैयार किया है, भेजा नहीं है। अगर आप ऐसे समझ लो कि ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक, ये यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है। अब इसको भेजना है हमें सर्वर पे PHP पे। हम कैसे भेजेंगे? हम डायरेक्टली नहीं भेज सकते, हमें इस ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट करना पड़ता है स्ट्रिंग में, ठीक है। तो अगर आप जेसन की वो वीडियो देखोगे तो उसमें आपको बहुत डिटेल में हमने ये चीज़ समझाई है, ठीक है। तो प्लीज़ उसको एक बार देख लो, बहुत अच्छे से क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा, ठीक। अब एक काम करते हैं, इस बटन को ज़रा एक्सेस कर लेते हैं, देन आगे का कोड हम करेंगे। इस बी टी एन को एक्सेस करेंगे हम, इसको कॉपी किया, पेस्ट किया, यहाँ पे इसको cut paste cut paste. Then यहाँ पे हम चाहते हैं ये जो सी एच के अवेल बटन है, C H K avail button dot class list, इसकी क्लास लिस्ट में एक काम करना, रिमूव कर देना, जिसका नाम है डी डैश नन। तो ये जो क्लास होगी ये रिमूव हो जाएगी। तो बेसिकली एक बार रिफ़्रेश करते हैं, ट्राई कर लेते हैं काम कर रहा है कि नहीं। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी एट, ठीक है, काम कर रहा है, ये रीसेट बटन आ गया। देन इसके बाद रीसेट बटन पे क्लिक करने पर ये हमारा एम्प्टी हो जाना चाहिए और हमारी फिर से एक कॉल जानी चाहिए, ठीक। तो सेम हम काम यहाँ पे करेंगे, एक फंक्शन और क्रिएट करेंगे, कॉपी करके नीचे पेस्ट किया, इस बार चेक अवेल यहाँ पे क्लियर कर देते हैं। ये करेगा क्या, ये चेक इन और चेकआउट को क्लियर कर देगा। आप यही तो करना चाहते हो ना इस बटन से कि चेक इन और चेकआउट की वैल्यू को क्या कर दो, क्लियर कर दो, ब्लैंक कर दो। देन उसके बाद फेच रूम्स को यहाँ पे आप दिखा दो एंड उसके साथ साथ ये जो बटन है इसको गायब भी कर दो। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, ऐड कर देंगे इस बार। तो एक बार देख लेते हैं फिर से, ठीक है। यहाँ पे आपको समझना होगा कि अगर इसकी वैल्यू ब्लैंक जाएगी, वैल्यू तो जानी ही जानी है, हर बार जाएगी जितनी बार भी ये फेच फंक्शन कॉल होगा, ठीक है, ये जो फेच रूम्स है, लेकिन वैल्यू कैसी जाएगी, ब्लैंक जाएगी अगर इसके अंदर कोई भी डेटा नहीं होगा। तो बेसिकली इसको रिफ़्रेश किया हमने ना, टुडे पे क्लिक किया, ओके, यानी कि एक बार फेच रूम्स वाला फंक्शन फिर से कॉल हुआ है यहाँ पे, एंड यहाँ पे रीसेट बटन आ गया। इस पर क्लिक किया, ओके, कुछ नहीं हुआ। अच्छा, कुछ क्यों नहीं हुआ उसका भी तो रीज़न है, हमने इस फंक्शन को कॉल कहाँ किया अभी तक। तो बेसिकली हम करेंगे क्या कि इस बटन में एक शेडो नन भी दे देते हैं, शेडो डैश नन, और यहाँ पे लिख देते हैं ऑन क्लिक, इस फंक्शन को कॉल कर दो। सो इधर आकर रिफ़्रेश करेंगे, वैल्यूज़ एंटर किया हमने, रीसेट पे क्लिक किया, रीसेट गायब हो गया, लेकिन इनकी वैल्यूज़ ब्लैंक नहीं हुई। सो चेक कर लेते हैं, कंसोल पे कोई एरर नहीं आ रही है। ओके, यहाँ पे नॉट इक्वल्स टू क्यों लगाया हमने, इक्वल्स टू ब्लैंक। तो जावास्क्रिप्ट में इसी तरह की आप छोटी छोटी मिस्टेक्स करते हो जैसी अभी हम कर रहे हैं। फिर से ट्राई करते हैं, रीसेट। ठीक, यहाँ पे हम चेक इन चेकआउट पे कोई भी वैलिडेशन नहीं लगा रहे हैं। अगर आपकी चेक इन और चेकआउट डेट सही नहीं होगी तो यहाँ पे आपको नो रूम्स दिखेंगे, यानी कि कोई भी रूम आपको नहीं दिखेगा। ठीक, तो आप लगाना चाहो लगा सकते हो जावास्क्रिप्ट के थ्रू वैलिडेशन, कोई दिक्कत नहीं है। आपको करना क्या होगा, सिर्फ यहाँ पे इसी फंक्शन में पूरा वैलिडेशन लगा दो। चेक इन की वैल्यू और चेकआउट की वैल्यू सेम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन बात वही है, फिर आपको यहाँ पे एरर दिखानी पड़ेगी नीचे, ठीक है। यहाँ पे आपको एरर दिखानी पड़ेगी कि चेक इन और चेकआउट की वैल्यू सेम है आपकी, ठीक। यहाँ पे एक डिव लेके उसको पॉपुलेट करना पड़ेगा आपको। तो बेसिकली हम इधर आ जाते हैं। अब अब देखिए हमारा डेटा यहाँ से जाना चाहिए, कहाँ जाएगा हमारा डेटा? यहाँ पे हम लिखेंगे and check avail equals to, यहाँ पे हम पास कर देंगे अपने वेरिएबल को, तो सी एच के अवेल, ठीक। ये पहुँच जाएगा हमारा किधर, रूम्स पे। हम यहाँ पे करेंगे क्या, simple print R dollar underscore get, यहाँ पे सी एच के अवेल, इसको सिंपली प्रिंट कर दो बस। तो अब इधर आकर अगर हम रिफ्रेश करेंगे, ओके सी एच के अवेल नहीं मौजूद है। देखते हैं क्या हुआ होगा। C H K, C H K, check in checkout blank आ रहा, ठीक। टुडे 27, फिर से रिक्वेस्ट गई और चेक इन चेकआउट यहाँ पे हमें मिल रहा। लेकिन क्या ये स्ट्रिंग को हम रीड कर सकते हैं अभी? नहीं कर सकते हैं, ये अभी हमारी स्ट्रिंग है, ठीक है। तो हमें इसे क्या करना होगा, वापस से कन्वर्ट करना होगा एक एसोसिएटिव एरे में, ठीक है, जिसके थ्रू हम इसको एक्सेस कर सकें। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या कि एक वेरिएबल ले लेंगे जिसके अंदर जेसन को डीकोड करेंगे। तो जेसन डीकोड फंक्शन कॉल करेंगे हम, उसके अंदर इसे पास किया रहेगा हमने, देन इसके बाद यहाँ पे ट्रू पास कर देंगे। तो ट्रू पास करने का मतलब है ये एसोसिएटिव एरे के फॉर्म में इसको आपको स्टोर करा के देगा यहाँ पे इस वेरिएबल में C H K underscore avail. हम फिर से कह रहे हैं, अगर आपको जेसन के बारे में सही समझना है, इसकी वर्किंग समझनी है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार देख लो, ठीक। देन इसके बाद अब चेक अवेलेबिलिटी का जो लॉजिक है वो हमें लगाना कहाँ पे है, देखिए उसको हमें लगाना होगा यहाँ पे वाइल के अंदर, ठीक। हम जितनी बार भी रूम को फेच करेंगे हम चेक करेंगे कि क्या जितने भी नंबर ऑफ बुकिंग्स हुई हैं क्वांटिटी से माइनस करके देखो क्या वो अवेलेबल है इस चेक इन और चेकआउट डेट के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर हम करेंगे क्या, कंफर्म बुकिंग्स पे आ जाते हैं।
यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए आपको यहाँ पे वैलिडेशन वैसे सर्वर साइड लगाना पड़ेगा, ठीक। अब उसका रीज़न क्यों है पता है? क्योंकि हो सकता है रूम में आप कोई ऐसी पुरानी डेट्स दे दो जिसकी वजह से जो आपकी बुकिंग है वो अनइवन हो जाए। जैसे मान लीजिए आपने बुकिंग दे दी यहाँ पे सेवेंथ की और यहाँ पे दे दी आपने सिक्सटीन की, जैसे मान लेते हैं बुकिंग कोई भी नहीं हुई हो, तो ये एक क्या हुआ आपके लिए एक तरह से एरर ही हुई, ठीक है। तो आपको इसे सॉर्ट करना पड़ेगा। तो इस चीज़ को डिबग करने के लिए यहाँ पर हम करेंगे क्या, सिंपली सो बेसिकली इसको हम करेंगे क्या, कॉपी कर लेंगे एंड इधर आ जाएंगे। सो यहाँ पर हम एक इफ़ ब्लॉक ले लेंगे, हम चेक कर लेते हैं पहले ही कि डॉलर सी एच के अवेल के अंदर देख लेना जो चेक इन है नॉट इक्वल्स टू ब्लैंक है एंड डॉलर सी एच के अवेल का जो चेकआउट है अगर वो दोनों ब्लैंक नहीं है तो एक काम करना, ये कोड जो अभी हमने कॉपी किया है यहाँ से इसको चुपचाप कर दो पेस्ट। अब इसके बाद क्या होगा बताते हैं, पहले इसको कोलैप्स कर लो। यहाँ से हमें जो टाइम है ये date default time zone set, इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट करना होगा जिससे हमें टाइम को लेके कभी एरर ना आए कोई। यहाँ पे इसको ओपन किया हमने, टुडेज़ डेट हमें देखने को मिल जाएगी। चेक अवेल में से चेक इन डेट हमें चाहिए, चेक इन में इस बार अंडरस्कोर नहीं है, चेकआउट में भी अंडरस्कोर नहीं है, एंड वेरिएबल नेम वापस सही कर लेते हैं। तो check in date, checkout date, ये सारी चीज़ें हो गई। तो अगर ये दोनों एज इट इज़ हैं तो हम यहाँ पे चाहते हैं बस आप एको करा दो क्या, ये वाला हिस्सा कॉपी कर लो इसको। इसके बाद यहाँ पे एग्जिट लगा दो जिससे नीचे की कोई भी स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट ना हो। और यहाँ पे आप चाहो तो लिख सकते हो इनवैलिड डेट्स। सेम चीज़ यहाँ पे आप इनके लिए भी कर सकते हो, सेम चीज़ यहाँ पे आप इसके लिए भी कर सकते हो। इधर आकर रिफ़्रेश करते हैं, 25 दिया हमने, यहाँ पे फिर से 25 दे देते हैं, इनवैलिड डेट्स, ठीक है। अब इसकी जगह पे आप चाहो तो कोई प्रॉपर से दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसको रिफ़्रेश, इसको रीसेट किया तो ये सही से दिख रहा है। तो बेसिकली अगर हम 17 दे देंगे एंड 25 दे देते हैं, इनवैलिड डेट, ठीक। तो ये वैलिडेशन भी काम कर रहा। तो इससे हुआ क्या, देखिए इसको ऊपर लगाने का फ़ायदा ये है ना, नीचे का लूप वगैरह हमें देखना ही नहीं पड़ा। तो बेसिकली यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी होगी कि इस चीज़ की भी अपनी एक इंपॉर्टेंस है। आप डेटा अगर यहाँ पे चाहते हो कि आपकी एरर यहाँ पे दिखे तो आपको करना क्या होगा ना कि ये एको जो आप ऐसे करा रहे हो, एको करने के बजाय इससे पहले जैसे हम लोगों ने कई बार जेसन भेजा है, ठीक है, बुकिंग रिकॉर्ड्स वाले में जब हम एडमिन एंड पे काम कर रहे थे तो हमने जेसन भेजा है, तो आप जेसन भेज के देख लो, जेसन से आपका काम हो जाएगा, ठीक। तो आपको बस यहाँ पे करना क्या होगा कि इस जगह पे आपको एरर दिखानी पड़ेगी। तो इनवैलिड एंटर्ड, यहाँ पे आप चाहो तो इस तरीके से एंटर्ड भी लिख दो।
इसको कोलैप्स कर लेते हैं, इस इफ़ ब्लॉक को कॉपी कर लेते हैं। मान लेते हैं कि इस तरह की कोई दिक्कत आई नहीं थी, तब हमें क्या करना होगा? तब हमें करना ये होगा कि हर बार लूप के अंदर हमें चेक करना होगा कि अगर ये दोनों ब्लैंक नहीं है और इनकी सारी चीज़ें एकदम सही चल रही हैं, तो ये जो लॉजिक है हमारा नीचे वाला, हम्म, ये रहा, इसको कर लो चुपचाप कॉपी, इस पूरे को यहाँ पे क्वांटिटी तक एग्जिट, इसको कॉपी कर लो, यहाँ पे कर दो पेस्ट। अब इसमें छोटी मोटी चीज़ों को हमें चेंज करना होगा। पहले इसका इंडेंट ठीक कर लेते हैं। अब इस बार चेक इन और चेकआउट डेट कैसे आएगी हमारी? ये है हमारी चेक इन डेट, ये हमारी चेकआउट डेट। सेशन हमें मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। या वेट, सेशन कहाँ से मिल जाएगा रूम आईडी का? इस बार हमें सेशन नहीं मिलने वाला है, इस बार हमें मिलेगा डॉलर रूम अंडरस्कोर डेटा। ये जो रूम डेटा वाला वेरिएबल है इसमें से हम निकाल लेंगे आईडी रूम की। Check in, checkout, check avail, यहाँ पे अंडरस्कोर हटा दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, किसी भी चीज़ में कंफ्यूज मत होने की कोशिश कीजिएगा, वीडियो को बहुत गौर से देखिएगा, ठीक है। I know कि ये कॉम्प्लेक्स वीडियो है। हम्म, इस बार हमें रूम की क्वांटिटी भी फेच करने की ज़रूरत नहीं है, रूम की क्वांटिटी भी हमें मिली जानी है। यहाँ पे आर क्यू क्वांटिटी की जगह लिख देंगे हम रूम डेटा की क्वांटिटी माइनस टेबल फेच, ठीक है। टेबल बुकिंग में से जो फेच किया हमने उसमें टोटल बुकिंग्स को फेच करो। अगर इक्वल्स टू ज़ीरो आ रहा है तो अगर इक्वल्स टू ज़ीरो आ रहा है तो हमें क्या करना होगा, हमें बस उसे कंटिन्यू कर देना है। तो एक काम करते हैं, अब इसको टेस्ट करके दिखा देते हैं पहले आपको। Local host slash H B website, okay, admin में जाना है हमें। रूम्स की क्वांटिटी, जो लग्जरी रूम है आपका वो दो क्वांटिटी में है ना, इसी को आजमा लेते हैं। तो इसमें हम बेसिकली करने क्या वाले हैं, दो बुकिंग करने वाले हैं जल्दी जल्दी। तो लॉगिन कर लेते हैं। सो यहाँ पर हमने दो बुकिंग की हुई है, 26 से 28 की, 25 से 27 की, ठीक है। जिसमें 26 वाली डेट को तो आप किसी भी हाल में यहाँ पे जा ही नहीं सकते, ठीक। तो अभी आजमा लेते हैं। यहाँ पे सारे रूम्स दिख रहे हैं हमें। 25 को अगर मान लीजिए हमें जाना है 27 तक के लिए, तो देखिए एक रूम गायब हो गया है ना। तो काम बना, समझ में आया। अगर इसको हम 26 कर दें तो भी नहीं दिख रहा।
अगर 27 कर दें तो इनवैलिड डेट्स एंटर्ड, ठीक है, 28 कर देते हैं। तो 27 से 28 तक आप जा सकते हो। क्यों जा सकते हो, उसका रीज़न आपके पास सामने है। देखिए 27 को यहाँ पे आप एक बंदा चेकआउट कर रहा है तो एक रूम का आ, मतलब एक रूम तो खाली हो गया ना, जो क्वांटिटी थी एक क्वांटिटी तो खाली हो गई, भले दूसरा बंदा 28 को चेकआउट कर रहा हो, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन 25 से 27 तक एक बंदा जा रहा है, 26 से 28 तक, ठीक है, तो आप 26 को नहीं जा सकते, ठीक है, 26 को बिल्कुल नहीं जा सकते, ठीक, समझ में आया। तो 25 को भी इस वजह से नहीं जा पा रहे थे क्योंकि आप 25 को अगर जैसे जाते और यहाँ पे कहाँ गया, 26 को चेकआउट करते हैं, ओके, 25 से 26 तक आप चेकआउट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे 25 को एक बंदा था ही, एक दूसरा बंदा चेक इन करेगा 26 को, तो 25 से 26 तक खाली है, लेकिन आप अगर 26 को 27 कर दो तब आप नहीं जा पाओगे। समझ रहे हो, इसका लॉजिक समझो, चेक इन चेकआउट का, ठीक, एक कॉपी पे लिख लो, खुद ही सोच लो, समझ लोगे, ठीक है। ज़्यादा इतना बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस या मैथ्स हम नहीं समझा रहे हैं, ठीक है। तो इसको रीसेट कर देते हैं, रीसेट किया तो ये हमें दिख रहा है वापस से, बेसिकली इधर वापस आ जाते हैं। तो चेक इन की जो फंक्शनैलिटी थी देखिए इंप्लीमेंट हो गई। बस कोई भी एरर आएगी अगर तो आपको उसे टैकल करना होगा, आपको थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा, ठीक। यहाँ पे लिख देते हैं चेक अवेलेबिलिटी लॉजिक, यहाँ पे लिख देते हैं check in and checkout filter validation, इधर आ जाते हैं। तो एक चीज़ तो हो गई, काम कर रही है। अब जो इजी चीज़ है उस पर फिर से आते हैं दूसरी, जो कि है हमारा यहाँ पे गेस्ट। तो ये जो गेस्ट वाला सेक्शन है यहाँ पे भी हमें सेम काम करना होगा जो हमने यहाँ पे किया है। तो इसको ओपन कर लेते हैं, इसका जो कोड है इसको कर लेते हैं कॉपी, इसको कोलैप्स करके यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट, यहाँ पे लिख देते हैं गेस्ट्स। सारी चीज़ें तो I think as it is हैं, कोई भी चीज़ों का फ़र्क नहीं है, तो इसको हटा देते हैं। बस यहाँ पे चीज़ें बदलनी होगी हमें, यहाँ पे G U E S T S guest B T N, इसी तरीके से यहाँ पे guest clear E S. Reset button का नाम तो रीसेट ही बटन रहने वाला है। यहाँ पे आईडी देने वाले हैं हम, तो जो इनपुट टाइप नंबर है इसी के बाद लिख देते हैं आईडी। यहाँ पे लिख देंगे हम एडल्ट, एस लगा देते हैं, यहाँ पे आईडी देते हैं चिल्ड्रन। अच्छा, इसमें एक एट्रीब्यूट डाल देते हैं मिन मैक्स का, ठीक है। तो मिनिमम इसकी वैल्यू क्या होगी, वन होगी, मिनिमम इसकी वैल्यू होनी चाहिए वन, ठीक। देन इसमें भी सेम काम होगा, हम यहाँ पे लगाने वाले हैं ऑन चेंज एट्रीब्यूट, तो सॉरी यहाँ पे ऑन इनपुट होगा, ठीक है। जब भी कोई डेटा इनपुट किया जाएगा तो ये एक तरह के फिल्टर फंक्शन को कॉल करेगा जो डेटा को फिल्टर करेगा। गेस्ट फिल्टर फंक्शन, इसको कॉपी किया, यहाँ पे किया पेस्ट। देन इसके बाद अब इस फंक्शन को क्रिएट करते हैं और इनको एक्सेस करते हैं, देखते हैं कि ये फंक्शन क्या करेगा। नीचे आ जाते हैं, कॉपी कर लेते हैं इनमें से एक को ही, यहाँ पे लिख देते हैं adults, copy paste, children. Then एक बटन है हमारे पास, देन फंक्शन हमें क्रिएट करना है, उसका नाम है गेस्ट्स फंक्शन। तो गेस्ट फिल्टर फंक्शन है, इसी को हम यहाँ पे कॉल करा रहे हैं। ये फंक्शन करेगा क्या बेसिकली, ये चेक करेगा कि अगर adults dot value greater than zero हुई और जो चिल्ड्रन डॉट वैल्यू है, अगर इनकी वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है तभी हमारे फंक्शन की कॉलिंग होगी, तब वरना नहीं होगी। ठीक है, तो हो सकता है आप ये सोचो कि ये तो मतलब फालतू के वैलिडेशन से इनको लगाने की क्या ही ज़रूरत है, लेकिन देखिए इसको बना इसलिए दिया है कि कल को अगर आप कोई कॉम्प्लेक्स वैलिडेशन लगाना चाहो तो लगा सको। फॉर एग्जांपल आप ये चीज़ सोचो, मान लीजिए यहाँ पे किसी ने दे दिया माइनस फाइव, ठीक है, तो आप यहाँ पे चाहोगे ना इस तरह का वैलिडेशन लगाना, आपकी फंक्शन कॉल हो जाएगी। ये माइनस फाइव लिखोगे, ऑन इनपुट कॉल होगा और उसके बाद ये फंक्शन कॉल हो जाएगी। तो फंक्शन कॉल्स को आपको कम करना होगा, ठीक है, आप नहीं चाहोगे कि आपके सर्वर पे लोड बढ़े, ठीक। तो इस तरह के जो वैलिडेशन है वो यहाँ पे क्लाइंट साइड पे लगा के आप सर्वर के लोड को कम कर सकते हो, ठीक। तो हर चीज़ की अपनी एसेंस होती है, भले आपको समझ में आए चाहे ना आए। तो इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ अगर ज़ीरो से ग्रेटर है तो भेज दो। और यहाँ पे एक काम भी करना है हमें कि जो बटन है हमारा guest B T N dot class list, उसमें रिमूव कर देना है एक डी डैश नन को। एंड सेम इसी तरीके से एक फंक्शन और होगा क्लियर करने के लिए, तो एक और क्लियर फंक्शन भी बना लेते हैं, जिसका काम क्या होगा, वो करेगा क्या कि जो एडल्ट्स हैं इनकी जो वैल्यू होगी उनको ब्लैंक कर देगा, एंड इसी तरीके से जो चिल्ड्रन की वैल्यू है उसको भी ब्लैंक कर देगा। फेच रूम्स को कॉल करेगा एंड ऐड कर देगा यहाँ पे डी नन, यानी कि खुद को हाइड कर लेगा बटन। एंड इस फंक्शन का जो नाम है इसको सही कर लेते हैं पहले, तो ये क्लियर होगा। रिफ्रेश करेंगे इधर आकर, एंड अगर अब हम यहाँ पे मान लीजिए कोई वैल्यू देते हैं, ठीक है, तो देखिए जैसे ही वैल्यू यहाँ पे हमने इनपुट की तो ये रीसेट बटन आ गया, इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए गायब हो गया। तो बेसिकली अब हमें यहाँ पे करना क्या है कि सर्वर साइड पे इस डेटा को मैनेज करना है, लेकिन अभी हमने डेटा पहुँचाया भी तो नहीं है, सॉरी। तो पहले एक वेरिएबल ले लेते हैं, let guests equals to JSON dot stringify, then यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट एंड इसमें adults colon adults dot value, then इसी तरीके से children colon children dot value, और बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू ब्लैंक जाएगी, ठीक है।
देन इसके बाद ये जब जेसन में कन्वर्ट हो जाएगा तो हमें इसे भेजना भी है, तो प्लस डबल कोट्स यहाँ पे एंड लिखेंगे हम। ध्यान दीजिएगा अगर आप यहाँ पे एंड नहीं लगाएंगे तो दूसरी वैल्यू सही से नहीं जाएगी, और अगर आपको लगे कि दूसरी वैल्यू सही से नहीं जा रही है तो सेम यही काम करना है, यहाँ पे नेटवर्क टैब में आना, चुपचाप यहाँ पे इसको चेक करना कि जो क्वेरी है वो सही से जा रही है कि नहीं जा रही है। तो सारी चीज़ों को सही से नोटिस करना, कोई भी चीज़ छूटनी नहीं चाहिए। देन यहाँ पे guest G U E S T S इतना हो गया। इधर आएंगे, इसको हमें रिसीव करना होगा इस साइड। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, एक वेरिएबल ले लेंगे फिर से। एक काम करते हैं, यहाँ पे इस चीज़ के लिए भी कमेंट डाल देते हैं वैसे, अवेल डेटा डिकोड। देन इसके बाद एक कमेंट यहाँ पे डाल देते हैं गेस्ट्स डेटा डिकोड। यहाँ पे लिख देंगे dollar guests is equals to JSON underscore decode function. यहाँ पे हम पास करेंगे डॉलर अंडरस्कोर गेट का, सॉरी एडल्ट का, यहाँ पे गेस्ट नाम के वेरिएबल में आएगा सब कुछ। सो, एक काम कर लेते हैं, प्रिंट भी करा देते हैं, प्रिंट आर अंडरस्कोर गेट का गेस्ट्स। ध्यान दीजिएगा हम प्रिंट यहाँ पे इसलिए नहीं करा रहे हैं कि जिससे हमें चीज़ें समझ में आए, हम इसलिए करा रहे हैं जिससे कई लोग जब पूछते हैं कि किस तरीके से डेटा को डीबग करें हम, तो उन्हें नहीं समझ में आता। तो इसलिए यहाँ पे इस तरीके से चीज़ों को आपको प्रिंट कराना होता है जिससे आप देख सको कि डेटा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आपको लॉजिक समझना होगा। ध्यान रखो, हर बार हम हर वीडियो में यही बोलते रहेंगे कि लॉजिक समझो, लॉजिक समझो, क्योंकि PHP वगैरह का काम है क्या, लॉजिक बिल्डिंग। बैकएंड का मतलब यही होता है ना, लॉजिक बिल्डिंग पे काम करना, ठीक है। तो यहाँ पे एडल्ट की वैल्यू फाइव आ रही है, चिल्ड्रन को घटा बढ़ा के देख लो, फाइव आ गया, फाइव है, फोर किया, फोर हो गया। तो ये तो डिकोड होके हमें मिल जाएगा। फिर हमें चेक करना होगा, कुछ वेरिएबल्स हम बना लेते हैं, dollar adults is equals to, एक कंडीशन डाल दो कि डॉलर गेस्ट के अंदर जो एडल्ट्स नाम का इंडेक्स है अगर वो ब्लैंक नहीं है, क्योंकि देखिए बाय डिफ़ॉल्ट अगर जब भी ये कॉल होगा तो वैल्यू क्या आएगी, ब्लैंक ही तो आएगी। यहाँ पे देखिए ब्लैंक आ रही है, है ना, क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, टर्नरी ऑपरेटर है, इसकी वैल्यू को क्या कर दो, अगर ये ब्लैंक नहीं है, यहाँ पे लिखा ना अगर ये ब्लैंक नहीं है तो इसकी जो भी वैल्यू उसको इसी में असाइन कर दो, वरना क्या करो यहाँ पे ज़ीरो असाइन कर देना। तो टर्नरी ऑपरेटर के बारे में आई थिंक हमें समझाने की ज़रूरत नहीं है। चिल्ड्रन, यहाँ पे चिल्ड्रन इंडेक्स, चिल्ड्रन इंडेक्स, ठीक। तो ये दो एक्स्ट्रा वेरिएबल्स हमने बनाए हैं फिलहाल। देन यहाँ पे हमें करना क्या है कि ये जो क्वेरी लिखी है सेलेक्ट रूम्स वाली, इसी को बस मैनिपुलेट कर दो, बस और कुछ नहीं करना, ठीक। वेयर यहाँ पे हम लिख सकते हैं अब adults greater than equals to single quote के अंदर, या एक सेकेंड क्वेश्चन मार्क लगा दो, एंड यहाँ पे children greater than equals to question mark, दो वेरिएबल्स यहाँ पे लिखने हैं, एडल्ट्स कॉमा चिल्ड्रन।
देन दो डेटा जा रहा है हमारा, इंटीजर इंटीजर और, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि आप पैरामीटर सही नहीं देते हो। अब यहाँ पे काम करते हैं, ज़रा P H P my admin खोल के देख लेते हैं इंडेक्स सही लिख रहे हैं कि नहीं। कई बार ऐसा होता है कि इंडेक्स वगैरह हम गलत लिख देते हैं। सो रूम्स में आ जाएंगे, देखिए यहाँ पे एडल्ट है, यहाँ पे एस नहीं होगा, बाकी जगहों पे एस लिख दो, क्या मतलब है, मतलब हर जगह तो एक जैसा फॉलो कर रहे हैं ना, सिवाय टेबल के। रिफ़्रेश किया, S T D call use object line number thirty seven, thirty seven, thirty seven, guest के अंदर adults not equals to this, then this JSON decode. Oh sorry, एक दिक्कत ये है कि यहाँ पर हमने ट्रू नहीं लगाया, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट के फॉर्म में इसको फेच कर रहा था, ठीक है। रिफ्रेश किया, एरर आ रही है, MySQL exception version of this this use there, okay, ये यहाँ पे दिक्कत आई है स्टेटस एंड रिमोट के पास, चिल्ड्रन के बाद एंड लगेगा, सही हो गया। तो ऐसे रूम्स जिसमें सिर्फ सात एडल्ट्स होते हों, तो ये दो रूम्स हैं जिनमें मान लेते हैं पाँच हों, तो ये हैं छः, दो गायब हो गए, सात आठ नौ, नौ पे ये है, दस पे कोई नहीं, ठीक। सेम उसी तरीके से चिल्ड्रन, ठीक। तो आप फ़िल्टर कर सकते हो, नो रूम्स टू शो, यहाँ पे रीसेट कर दिया, काम बन जाएगा। फिर से ट्राई कर लेते हैं, रीसेट किया, काम बन गया। हम्म, होप सो आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हों। तो दूसरा फ़िल्टर हमारा तैयार हो गया विद गेस्ट्स फ़िल्टर। इधर आ जाते हैं। अब एक लास्ट चीज़ बचती है जो अपने आप में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। अब इसमें कॉम्प्लेक्स क्या है कि आपको यहाँ पे करना क्या होगा समझिएगा। पहले तो हमें ये जो फैसिलिटीज़ हैं, यहाँ पे जो फैसिलिटीज़ का सेक्शन है, एक कमेंट डाल देते हैं, इसको हमें यहाँ पे फेच करा के डेटाबेस से दिखाना होगा। तो यहाँ पे पहले तो इसका हेडर सही कर लेते हैं, यानी कि हेडिंग सही कर लेते हैं, सॉरी, फैसिलिटीज़ को यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं। और इस बार जो बटन बनेगा वो हो जाएगा क्या, फैसिलिटीज़ बटन। तो फैसिलिटीज़ बी टी एन, ये होगा फैसिलिटीज़ क्लियर। बाकी चीज़ें एज इट इज़ रहने दो। देन यहाँ पर हमें क्या करना होगा, PHP स्क्रिप्ट को ओपन करना होगा।
यहाँ पे पूरी फैसिलिटीज़ को हमें फेच करा के दिखाना है। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, dollar facilities query is equals to select all कर लेते हैं क्योंकि हमें सारी फैसिलिटीज़ को फेच करना है। किस टेबल में से, हमने एक टेबल बनाई थी फैसिलिटीज़ नाम की, आप चाहो तो डेटाबेस से अपने मिला लो। वीडियो के कुछ कुछ पोर्शन को देखा करो, उसको पॉज करके सिर्फ वहाँ तक पहले चीज़ें बना लिया करो, ठीक है। देन उसके बाद आगे कंटिन्यू किया करो। Then dollar row equals to MySQL fetch, MySQL fetch assoc. यहाँ पे हम एको करने वाले हैं फैसिलिटीज़, इसको किया कट, इसके अंदर किया पेस्ट, इंडेंट ठीक कर लेते हैं एंड यहाँ पे सिर्फ वन लिख देते हैं जिससे समझ में तो आए कि काम हुआ कि नहीं बस। ओके, तो तीन दो पाँच छः, छः फैसिलिटीज़ हैं टोटल हमारे पास। यहाँ पे आ जाते हैं छः फैसिलिटीज़। ओके, काम करेगा ये। पहले तो नाम यहाँ पे लेबल डॉलर, यहाँ पे जो रो है इसमें हमें चाहिए क्या, नेम चाहिए फैसिलिटी का, तो नेम नाम का एक कॉलम होगा हमारे पास। चेक कर लेते हैं फैसिलिटीज़ में से नेम आइकन डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो नेम यहाँ पे डॉलर रो की आईडी दे देते हैं, इसको कॉपी करके यहाँ पे आईडी में भी दे देना। इससे क्या होगा कि ये जब हम टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो चेक बॉक्स भी क्लियर चेक हो जाएगा। इसको कॉर्नर पे इसलिए रख रहे हैं क्योंकि इसका कभी हमें कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। हमें यहाँ पे जिन चीज़ों का यूज़ है वो है वैल्यू एट्रीब्यूट और नेम एट्रीब्यूट। तो इसका नाम दे देते हैं पहले तो name is equals to facilities. जितने भी यहाँ पे ये फेच होंगे या रेंडर होंगे, ठीक है, उनमें सभी का जो नाम है वो कॉमन रहने वाला है, ठीक, फैसिलिटीज़ नाम, बस वैल्यू डिफरेंट होगी। तो वैल्यू क्या होने वाली है, डॉलर रो की आईडी, ठीक। तो अगर अब इसको रिफ़्रेश करेंगे हम तो राउट वाईफाई गीज़र ये वो इंस्पेक्ट करते हैं इसको, सभी में अलग अलग आईडी होनी चाहिए, सेवनटीन वैल्यू ये, ठीक। बाकी इस पर क्लिक करने पे भी काम बनेगा। हम्म, अगर यहाँ पे आईडी और फॉर एट्रीब्यूट को आप हटा दोगे तो ये जो टेक्स्ट है इस पर क्लिक करने पे काम नहीं बनेगा, ठीक। तो इतना हो गया। ध्यान दीजिएगा हमें इन दो चीज़ों से मतलब है, सिर्फ नाम से और वैल्यू से, बाकी किसी चीज़ से मतलब नहीं है हमें। देन फैसिलिटीज़ फेच करा के दिखा दी, यहाँ पे जो फालतू का डेटा है इसको हटा दो। अब यहाँ पे हम चाहते हैं कि जब भी ये चेंज हो, ऑन क्लिक इवेंट लगा दिया हमने, जब भी ये चेंज हो तो एक फंक्शन कॉल होना चाहिए फेच अंडरस्कोर रूम्स नाम का। इस बार हम जो रूम्स वाला फंक्शन है उसको डायरेक्टली कॉल करेंगे, ठीक है। अब ऐसा क्यों करेंगे उसका रीज़न है जो आपको हम समझाएंगे थोड़ी देर में। एंड यहाँ पे फैसिलिटीज़ क्लियर वाला फंक्शन तो है ही। सो बेसिकली हम करेंगे क्या, नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे ये जो रूम वाला डेटा है, फेच रूम्स वाला फंक्शन है सॉरी, यहाँ पर हम एक्सेस करने वाले हैं। हमने कहा लेट गेट अंडरस्कोर फैसिलिटीज़ नाम का एक वेरिएबल ले लो, डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी, यहाँ पे हम क्वेरी सेलेक्टर को यूज़ करने वाले हैं। हमें सारा डेटा सेलेक्ट करना है जिसमें जो नेम होगा, नेम एट्रीब्यूट के हिसाब से हमें सेलेक्ट करना है। तो हमने कहा नेम इक्वल्स टू, यहाँ पे हमें चाहिए फैसिलिटीज़, ठीक, फैसिलिटीज़ नाम का नेम एट्रीब्यूट जिसमें भी है उसे उठा लाओ। देन वो चेक्ड भी होना चाहिए, यहाँ पे कोलन चेक्ड का मतलब है कि वो चेक्ड भी होना चाहिए, तो जितने भी चेक्ड एट्रीब्यूट हैं उन्हें उठा लाओ। तो एक काम कर सकते हो आप, जब भी आपको कोई क्वेरी ना समझ में आए जावास्क्रिप्ट की या कोड ना समझ में आए, उसको उठा के यहाँ कंसोल में पेस्ट कर दो, चलाओगे आपको समझ में आ जाएगा अपने आप। लेंथ ज़ीरो दिखा रहा फिलहाल, चेक किया अभी भी ज़ीरो दिखा रहा है। ओके, नेम फैसिलिटीज़, तो एक काम करते हैं चेक हटा देते हैं। अच्छा, इसको सेव नहीं किया अभी हमने, ठीक है, शायद सेव नहीं किया इस वजह से। रिफ़्रेश करते हैं, पेस्ट करते हैं, चेक तो कोई नहीं है लेकिन फैसिलिटीज़ नाम के इंडेक्स में मिलना चाहिए हमें कुछ। अभी भी लेंथ ज़ीरो दिखा रहा है, इट मीन्स कि कोई चीज़ की तो दिक्कत होगी। तो फिर से चेक करते हैं, नेम इक्वल्स टू फैसिलिटीज़, तो इधर आ जाते हैं ज़रा, फैसिलिटीज़, स्पेलिंग मिस्टेक्स छोटी छोटी, रिफ़्रेश किया, देखिए इतने इनपुट फील्ड्स हैं, ठीक है, लेंथ छः आ गई। एंड अगर इसमें कोलन चेक्ड लगा होता तो जो चेक्ड होते हैं सिर्फ वो आते हैं, तो अभी तो कोई चेक नहीं है तो इस वजह से कुछ नहीं दिखा हमें। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, इस लाइन के बाद हमने कहा एक काम करना, चेक करना है कि if get facilities dot length, ठीक है, चेक करना है कि अगर ये जो लेंथ है इसकी ग्रेटर देन ज़ीरो हुई तब तो ये अंदर का कोड एग्जीक्यूट करना, वरना मत करना। एंड यहाँ पर हमें एक लिस्ट चाहिए जो फैसिलिटीज़ की जो लिस्ट है भेजेगा हमारे सर्वर पे। तो हमने कहा facilities underscore list is equals to, ये रहेगा क्या, ये भी एक ऑब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, जिसको हमें स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, लेकिन अभी हम इसको ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। तो एक काम करते हैं, फ़िलहाल के लिए इसको एक एरे मान लेते हैं। इस एरे में हम हर एक फैसिलिटी की आईडी को भेजेंगे या वैल्यू को भेजेंगे, ठीक है। फैसिलिटी आईडी को भेजने का मतलब क्या है, यहाँ पे जो इनपुट फील्ड की जो वैल्यू है, ठीक है, उसको भेजना, तो हमें एरे के फॉर्म में डेटा भेजना है, ठीक है। लेकिन हाँ, एरे नहीं जाता है, ध्यान रखना, अभी दिखाते हैं कैसे होगा काम। फिलहाल एरे में हम डेटा को पुश करेंगे। तो हमने कहा कि अगर वो ग्रेटर देन ज़ीरो हो तो करो क्या, गेट फैसिलिटीज़ डॉट, यहाँ पे फॉर ईच फंक्शन को हम यूज़ कर सकते हैं। अब फॉर ईच फंक्शन को यूज़ करेंगे तो ये कॉल बैक लेता है जिसमें हमने कहा फैसिलिटी, ठीक है, ये इटरेट कर देगा हमारे पूरे डेटा को, ठीक है। ये जो गेट फैसिलिटीज़ में जो भी चीज़ें सेलेक्ट होकर हमें दिखेंगी, ये है ना, ये सारे इनपुट फील्ड्स को ये वन बाई वन इनको इटरेट कर देगा, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे नॉर्मल फॉर लूप लगा लो, डॉट लेंथ तक इसको चलाना, आई प्लस प्लस कर देना, ठीक है, वरना ये फॉर ईच लूप है, इसके बारे में एक बार पढ़ लोगे तो भी क्लियर हो जाएगा, कुछ खास है नहीं ये, ठीक है। तो हर एक फैसिलिटीज़ हमें यहाँ पे इस वेरिएबल में देखने को मिलेगी। देन हमने कहा फैसिलिटी लिस्ट में पुश कर देना, ठीक है, एरे में डेटा ऐड कर देना। किसे ऐड करना, हमने कहा फैसिलिटी डॉट वैल्यू को। डन। देन इसके बाद हम करेंगे क्या, हमने कहा एक काम करना कि अगर ये ग्रेटर देन ज़ीरो है तो एक बटन भी तो है हमारा फैसिलिटी वाला, उसे भी हमें दिखाना होगा, ठीक। तो एक बटन को हम फैच कर लेते हैं, बटन का नाम कहाँ गया, फैसिलिटीज़ बटन ये है, इसको कट किया, पेस्ट किया, मतलब कॉपी पेस्ट किया, सॉरी, पेस्ट पेस्ट। तो अगर एरे की लेंथ ज़ीरो है ग्रेटर देन, तो हमें करना क्या होगा, ये जो फैसिलिटीज़ बी टी एन है इसमें क्लास लिस्ट में डॉट रिमूव कर देना डी डैश नन को, क्लियर। देन इसके बाद एल्स, अगर ये ग्रेटर देन लेंथ नहीं है, अब इसकी लेंथ अगर ज़ीरो से बड़ी नहीं है तो हमें क्या करना होगा, हमें इसे हाइड कर देना होगा बस। तो यहाँ पे ऐड कर दो। अब देखिए डायरेक्टली आप एरे को नहीं भेज सकते, आप एरे में डेटा स्टोर करा सकते हो लेकिन एरे से डेटा भेज नहीं सकते। तो हम करेंगे क्या कि एरे को रैप कर देंगे एक ऑब्जेक्ट में। आप सिर्फ ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर सकते हो या जेसन में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है, जेसन में सही वर्ड है जेसन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फैसिलिटीज़ कोलन। होप सो आपको ये चीज़ समझ में आए। ये एक ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट के अंदर एक की बनाई हमने जिसकी वैल्यू एक एरे है और इस एरे के अंदर हमें डेटा पुश करना होगा। तो डायरेक्टली हम ऐसे पुश नहीं करेंगे। हमने कहा फैसिलिटीज़ डॉट, ये जो फैसिलिटी लिस्ट है इसके अंदर जो फैसिलिटी नाम का इंडेक्स है उसमें, उसमें जो एरे है, ठीक है, उसका जो एरे है उसके अंदर डेटा पुश करना, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट एंड एरेज के बारे में आई होप आपको पता हो, और नहीं पता तो यहीं से चुपचाप आप गूगल सर्च करके उसको पढ़ लो, क्लियर हो जाएगा दो मिनट में, वापस वीडियो को कंटिन्यू कर लेना। देन इसके बाद अभी तक हमने इसे जेसन में कन्वर्ट नहीं किया, हम डायरेक्टली ऑब्जेक्ट भेज ही नहीं सकते। तो हमें करना क्या होगा, हमने कहा फैसिलिटी लिस्ट इक्वल्स टू, यहाँ पे लिखेंगे हम जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, यहाँ पे फैसिलिटी लिस्ट को फिर से लिख देते हैं, सेम वेरिएबल को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके उसी में वापस स्टोर करा दिया, ठीक। आई थिंक ये कंफ्यूजिंग नहीं होगा ज़्यादा, ठीक है, हमारे हिसाब से तो। बाकी हाँ, अगर ये चीज़ आप सोचो कि यहाँ पे क्यों नहीं किया हमने जेसन में कन्वर्ट, तो अगर पहले जेसन में कन्वर्ट कर लेते तो यहाँ पे एरे में डेटा नहीं भेज पाते, क्योंकि जेसन कुछ नहीं है, सिर्फ एक स्ट्रिंग है, ठीक है। अगर आपने वीडियो देखा है तो आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। देन प्लस, अब हमें इसे भेजना भी है तो हमने कहा फैसिलिटीज़, यहाँ पे एंड लगाना हम भूल गए, या फैसिलिटी लिस्ट ही लिख देते हैं इसको भी, फैसिलिटी लिस्ट।
इक्वल्स टू प्लस लगाया हमने, हमने कहा फैसिलिटीज़ लिस्ट, ठीक। यहाँ पे फैसिलिटी लिस्ट लिख देते हैं, फैसिलिटी लिस्ट। I know हम वेरिएबल के नाम बार बार चेंज कर रहे हैं, जिससे हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ, लेकिन कंफ्यूज कोशिश करना मत हो। Facilities list, facility list, facility B T N, हाँ ठीक है। तो ये फैसिलिटी की लिस्ट है जिसके अंदर फैसिलिटीज़ ढेर सारी होंगी। होप तो ये काम करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहला काम होगा हमारा, जितने भी फैसिलिटीज़ हैं उनको चुपचाप एको करा लो। तो फैसिलिटीज़ डेटा डिकोड, यहाँ पे print R dollar underscore get के अंदर फैसिलिटी लिस्ट, रिफ्रेश किया कि facility list is not defined, कहीं पे एरर आई है, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई में आई है। तो ध्यान दो, जिस भी तरीके से यहाँ पर हम काम कर रहे हैं सेम उसी तरीके से आपको भी काम करना है, ठीक। तो फैसिलिटीज़ अभी एम्प्टी है, तो अगर ये सेलेक्टेड होती तो thirteen, fourteen, eighteen, fourteen, eighteen, blank, good. Then इसके बाद इधर आ जाते हैं। अब हमें करना क्या होगा, एक वेरिएबल लेके इसको जेसन डिकोड के थ्रू डिकोड करके स्टोर करा देंगे। इतना हो गया। देन इसके बाद एक काम करते हैं, नीचे आ जाते हैं। ये फीचर्स वाला रूम फीचर्स का सेक्शन है, ये फैसिलिटीज़ वाला है, इसको कट करके ज़रा इसको ऊपर रख देना, ठीक है। इसको ऊपर रखने का रीज़न ये है क्योंकि यहाँ पे सारे Filters लगे हुए हैं ना, विद Filters, यहाँ पे हमें फ़िल्टर लगाना है असल में। इसीलिए देखिए यही फ़ायदा होता है कमेंट का कि आपको पता रहता है कि क्या चीज़ आपने कहाँ पे लिखी है। अब समझ लेते हैं पहले कि करना क्या है। देखिए एक चीज़ को करने के कई तरीके होते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आपने किसी यूट्यूब ट्यूटोरियल में जैसी चीज़ें देखी हो वैसे ही आप भी करो, ठीक है। आप अपनी लॉजिक लगाओ। बैकएंड का मतलब यही होता है कि आप लॉजिक बिल्डिंग पे काम करो, आप अच्छी से अच्छी लॉजिक लगा सको जिससे एफिशिएंटली डेटा को फेच कर सको, ठीक है। सर्वर पे लोड ना पड़े, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है, जो धीरे धीरे आप चीज़ें सीखोगे, ठीक। तो मेरा काम है आपको लॉजिक बिल्डिंग सिखाना कि आपको कैसे सोचना है, ना कि सिर्फ कैसे प्रोजेक्ट बनाना है टीप के, ठीक है। वो तो हर कोई कर लेगा, यहाँ पे वीडियो जो है कंटिन्यू करके चीज़ों को बढ़ा बढ़ा के जल्दी जल्दी देख के कोड लिख के बना लेगा, ठीक है। लेकिन आपको लॉजिक बिल्डिंग सीखनी होगी क्योंकि आप बैकएंड की एक लैंग्वेज सीख रहे हो, ठीक। सो फोकस। अब यहाँ पर हम चाहते हैं dollar F A C count नाम का एक वेरिएबल हो जिसकी वैल्यू ज़ीरो हो, ठीक।
हम यहाँ पे किसी भी तरीके से अभी ये नहीं देख सकते कि फैसिलिटीज़ में फ़िल्टर कैसे लग पाएगा, ठीक। क्यों? क्योंकि देखिए फ़िल्टर लगाने का मतलब क्या पता है कि यहाँ पे अगर हर एक में रूम में मान लेते हैं वाईफाई है, एयर कंडीशनर है और टेलीविज़न है, तभी उन रूम्स को दिखाना, वरना मत दिखाना। उसके अलावा कुछ भी हो हमसे मतलब नहीं है, लेकिन टेलीविज़न होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे टेलीविज़न मान लीजिए नहीं है तो ये हट जाना चाहिए, ठीक। तो इसकी जो आईडी है इस रूम के साथ जो भी फैसिलिटीज़ की आईडी लगी हुई है उनमें हमें देखना होगा ये तीन आईडी भी प्रेजेंट है या नहीं। हम जो आईडीज़ भेज रहे हैं यहाँ पे रिसीव कर रहे हैं, क्या वो आईडी इनमें हैं? अगर हैं तब तो काम बनेगा, वरना नहीं बनेगा। सो हम यहाँ पे करेंगे क्या कि जिस भी तरीके से डेटा फेच हो रहा है उसको फेच होने दो। हम यहाँ पे लिखेंगे इफ़ इन अंडरस्कोर एरे, हम एक इन एरे नाम का फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। हमने कहा dollar F A C underscore row, ये जो आप डेटा फेच कर रहे हो है ना, ये जो आप डेटा फेच कर रहे हो उसमें से एक आईडी नाम का इंडेक्स भी आपको मिलता होगा, ठीक है। ये आईडी किसकी होगी? ये आईडी होगी हमारे फैसिलिटीज़ की, ठीक। लेकिन यहाँ पे देखिए आप सिर्फ नाम सेलेक्ट कर रहे हो, तो हम चाहते हैं एफ डॉट I D भी सेलेक्ट हो। अगर वो चीज़ जो आईडी है वो हमारी प्रेजेंट है डॉलर फैसिलिटी लिस्ट में, फैसिलिटी लिस्ट के फैसिलिटीज़ वाले इंडेक्स में, अगर फैसिलिटी लिस्ट के फैसिलिटीज़ वाले इंडेक्स पे मौजूद है तब क्या करना, जो डॉलर एफ ए सी काउंट है उसे बढ़ा देना। ओके, यहाँ पे ब्रेसेस हमने सही से क्लोज नहीं किए थे शायद, इस वजह से ये एरर दिखा रहा है। अब ये ठीक है। अब देखिए चीज़ों को आपको समझना होगा। जैसे मान लेते हैं ये जो फैसिलिटी लिस्ट है उसके अंदर जो एरे था उसके अंदर आ रहा था वन टू थ्री फाइव, देन अब मान लेते हैं रूम में जो फैसिलिटीज़ फेच होके आ रही हैं उनके पास जो आईडी है वो है थ्री फोर फाइव सिक्स। तो हमने जो भेजा है फ़िल्टर के अकॉर्डिंग इसके अंदर क्या नहीं है, वन नहीं है, टू नहीं है, थ्री और फाइव है। तो अगर इन एरे का मतलब ये होता है कि चेक करना कि जो आईडी हम दे रहे हैं, चेक कर लेना ये जो आईडी अभी हम दे रहे हैं ये अगर मौजूद है आपके इस एरे में, ठीक है, इस एरे से मैच कर रही है, तो क्या करना, फैक्ट काउंट की वैल्यू को बढ़ा देना, ठीक है, इस वेरिएबल की वैल्यू को बढ़ा देना। जैसे मान लीजिए थ्री आया पहले, यहाँ पे ये जो वाइल लूप चल रहा है उसमें थ्री आया, थ्री चेक किया जाएगा क्या इस एरे में है, हाँ है, तो काउंट की वैल्यू बढ़ जाएगी, वन हो जाएगी ज़ीरो से, ठीक। फिर क्या होगा, मान लेते हैं जो रूम्स में फोर आपको आईडी में आया, ये वाइल लूप चल रहा है, आपकी आईडी आई फोर, तो क्या फोर इसमें है, नहीं है, तो ये जो इफ़ ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं होगा। देन हमने देखा फाइव, क्या फाइव इस एरे में है, हाँ है, तो आई की वैल्यू क्या कर दो या काउंट की वैल्यू कर दो टू। फिर हमने देखा सिक्स, ठीक है, क्या सिक्स इसमें है, नहीं है, तो बस टू ही तक हुआ, ठीक। इसके बाद ये जो हमारा डेटा था मान लीजिए ख़त्म हो गया, ठीक। अब रूम की जितनी भी आईडी थी हमने फेच कर ली, काउंट की वैल्यू क्या हो गई, मैक्सिमम गई टू।
और यहाँ पे मैक्सिमम कितनी चाहिए थे हमें, 4। हम चाहते थे 4 जो Filters हमने लगाए हैं चारों की चारों फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। हमें कितनी मिली, 2 मिली सिर्फ। तो हमें ज-, अगर सारी फैसिलिटीज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे अगर हमें 4 मिल जाता, यहाँ पे काउंटिंग 4 हो जाती तो काम हो जाता ना। ये भी हो जाता, मान लीजिए one comma two comma three comma four, मतलब एक्स्ट्रा में कुछ भी रखे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन 1 2 3 5 रखना चाहिए था इसको, ठीक है। 4 रख लेता कोई दिक्कत नहीं है, 6 रख ले कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन इसे one two three four रख, अ, वन टू थ्री फाइव रखना चाहिए था, ठीक। तो काउंटिंग इस वजह से हमारी दिक्कत दे देगी। तो समझिएगा, ध्यान समझिएगा कि जो भी रूम से आईडीज़ आ रही हैं वो इसकी काउंटिंग में मैच कर रही हैं कि नहीं, ठीक। इसकी लेंथ 4 है तो यहाँ भी 4 ऐसे एलिमेंट हैं जो इसमें हैं, ठीक है। हमारे फिल्टर के अकॉर्डिंग 4 एलिमेंट्स हैं या नहीं। अब यहाँ पे हम चेक करेंगे, हमने कहा इफ़ चेक करना, डॉल काउंट फंक्शन लगाना, काउंट करना किसको, एरे को हमें काउंट करना है। कौन सा एरे, ये रहा हमारा डॉलर फैसिलिटी लिस्ट के अंदर फैसिलिटीज़ वाला एरे। इसको काउंट करना कि अगर ये not equals to dollar F A C count के है, ठीक है, ये दोनों नॉट इक्वल हुए तो क्या कर देना, यहाँ पे कंटिन्यू को हम कॉल कर देंगे, ठीक। हम चाहते हैं कि ये लूप का नीचे का डेटा एग्जीक्यूट ना हो, ये सारी चीज़ें एग्जीक्यूट ना हो, ये आउटपुट, ये काउंट रूम की वैल्यू भी ना बढ़े, स्किप कर दो, कंटिन्यू कर दो। कंटिन्यू का काम यही होता है, लूप की जो अकरिंग होती है उसको, सॉरी लूप का जो इटरेशन होता है उसको वन टाइम स्किप कर देगा, ठीक है। जहाँ पे ये कॉल हो गई ये स्किप कर देगा, यहाँ से वापस चला जाएगा वाइल पे, ऊपर वाले ये जो वाइल है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। इसको क्लोज़ कर दिया। अब एक काम करते हैं, इसको आजमा लेते हैं। ओके, फिर से एक एरर, हाँ हम समझ गए, ये यहाँ पे सेम आई होगी, यहाँ पे ट्रू लगाना होगा हमें। रिफ्रेश किया, ऐसा रूम जिसमें सिर्फ गीज़र हो, एक रूम गायब हुआ है कोई सा, लग्जरी रूम में गीज़र नहीं था, रूम हीटर सब में है, वाईफाई, ओके। देखिए यहाँ पे हमें चाहिए था geyser, room heater, wifi, geyser, room heater, wifi, लेकिन एयर कंडीशनर एक्स्ट्रा है तो हमें कोई मतलब नहीं एक्स्ट्रा से। हमारी 3 वैल्यू मैच की कि नहीं, काउंट की वैल्यू 3 हुई कि नहीं, उससे मतलब होना चाहिए। अब देखिए नो रूम्स टू शो, क्यों? क्योंकि कोई भी ऐसा रूम नहीं है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें हों। अब हमें रीसेट पे काम करना है, ठीक है। यहाँ पे हटाते भी जाओगे अगर आप तो भी काम बन जाएगा। स्पा शायद किसी रूम में हमने ऐड नहीं किया क्या, हो सकता है स्पा किसी रूम में ऐड ना हो, हाँ तभी ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली अब हमें क्या करना है, रीसेट बटन पे काम करना है। देखिए रीसेट बटन अपने आप गायब भी हो रहा।
ये रीसेट बटन यहाँ पे ये एल्स कोड की वजह से गायब हो रहा है जो हमने जावास्क्रिप्ट में लगाया था डेटा भेजते टाइम। तो बेसिकली अब हमें क्या करना है, एक फंक्शन क्रिएट करना होगा और तो इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे लिख देते हैं फैसिलिटीज़ क्लियर, इसको हम ऑलरेडी कॉल कर ही रहे हैं। हमें करना क्या होगा, सिंपली ये जिस तरीके से हम यहाँ पे डेटा को फेच कर रहे थे, ये क्वेरी है, इसको कर लेते हैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट। देन इसके बाद यहाँ पे ये जो कोड लिखा था हमने, इसको यहाँ पे लाके पेस्ट कर दो। एंड यहाँ पर इस बार हम चाहते क्या हैं कि सारा डेटा फेच करने के बाद इस बार कुछ भी पुश मत करना है एरे में। हम चाहते हैं जो भी फैसिलिटी आ रही है उसको क्या करो, चुपचाप उसकी वैल्यू को ब्लैंक कर दो या अनचेक कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे फैसिलिटी डॉट वैल्यू की बजाय यहाँ पे करो facility dot checked equals to false, इस तरीके से। देन इसके बाद बाकी रूम में ऐड रिमूव यहाँ पे ऐड करना है हमें, ठीक है, और एक फेच रूम फंक्शन को कॉल कर देंगे हम। रिफ्रेश किया, ये कर लिया, no rooms to show, reset पे क्लिक किया, काम कर रहा, ठीक है। तो ये तीन फिल्टर हमने लगा दिए हैं। ध्यान रखना इस तरह का लॉजिक, इस तरह का लॉजिक हो सकता है आपको यूट्यूब पे कहीं ना मिले। हम इसलिए नहीं कह रहे हैं कि हमने बहुत बड़ी यूनिक चीज़ आपको सिखा दी, हम इसलिए कह रहे हैं कि ये मेरा अपना तरीका है करने का, ठीक। हो सकता है आप जब करने लगो, प्रैक्टिस में आ जाओ, तो आप इससे भी अच्छा तरीका ढूंढ लो, ठीक है। तो कोई भी चीज़ को करने का एक ही तरीका नहीं है, एक से ज़्यादा तरीके हैं। आपके लिए क्या एफिशिएंट है वो आपको सोचना होगा। हम चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे कॉम्प्लेक्स कोड और भी लिख सकते थे, क्यों? क्योंकि हमें इसे ऑप्टिमाइज़ करना था। यहाँ पे देखिए हम कंटिन्यू लगा रहे हैं जिससे लूप फालतू ना चले, ठीक है। हम बहुत सारे इफ एल्स लगा सकते थे यहाँ पे, लेकिन हमने नहीं लगाया। हमने यहाँ पे कंटिन्यू को यूज़ किया। कंटिन्यू हो सकता है इससे पहले आपने कभी यूज़ ना किया हो कहीं पे भी, ठीक है। हो सकता है ब्रेक को आप ज़्यादा यूज़ ना करते होंगे, हो सकता है एग्जिट ना यूज़ करते होंगे। तो ये सारी चीज़ें सोचिए हमने की, तो इसका मतलब क्या है, आपको सोचना चाहिए ये सब चीज़ों का मतलब कि एक चीज़ को करने के कई तरीके हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि जैसा सामने वाले ने सिखाया सिर्फ वैसा करो। आज जैसा आप हमारी वीडियो को देख के कर रहे हो वैसा मत करना हमेशा, ठीक है। ट्राई करना उसको और इम्प्रोवाइज़ करो। ये फाइनल मेथड नहीं है कोई कि हाँ बस यही एक तरीका है किसी चीज़ को करने का। एक काम हम आपके लिए देते हैं कि ट्राई करना, ट्राई करना है। यहाँ पे Filters के बगल में यहाँ पे ये एक रीसेट बटन देने की कोशिश करना, रीसेट ऑल। ये क्या करेगा, ये सारे फीचर्स, एडल्ट, ये जितनी भी वैल्यूज़ हैं उनको पूरा रीसेट कर देगा, ठीक है। रीसेट करने के बाद फेच वाले फंक्शन को कॉल करेगा। सारी चीज़ों को आप यहाँ से एक्सेस कर ही सकते हो, ट्राई करके देखो, इसको आप अपने से बना के देखो, ठीक है। इससे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा कि आपने सिर्फ वीडियो को कॉपी पेस्ट नहीं किया, आपने अपने से भी कुछ चीज़ें बनाई, ठीक। अब नेक्स्ट हम आते हैं ज़रा इंडेक्स पेज पे, चेक बुकिंग अवेलेबिलिटी, ये वाला हिस्सा, ये बहुत ही आप कह सकते हो मज़ेदार सा है, ठीक है। तो ट्राई करते हैं, आपको दिखाते हैं, बहुत मज़ा आएगा इसमें। इंडेक्स पे आ जाते हैं पहले तो।
हम्म, ये रहा फॉर्म। यहाँ पे देखिए ये फॉर्म है असल में, तो हम चाहते हैं इसका जो डेटा है, इसका जो एक्शन है वो होना चाहिए rooms dot P H P and इसके अंदर यहाँ पे जो चेक इन है ये होगा रिक्वायर्ड। उसी तरीके से जो चेकआउट है ये भी क्या होगा, रिक्वायर्ड होगा। बाकी इनपुट फील्ड्स भी रिक्वायर्ड ही हैं। वैसे यहाँ पे रिक्वायर्ड क्या, सेलेक्ट टैग है तो इससे कोई मतलब नहीं है, कोई एक वैल्यू तो आप सेलेक्ट ही करोगे। देन यहाँ पे इनका नाम भी दे देते हैं, नेम चेक इन, यहाँ पे नेम चेकआउट। नेम इस वजह से यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इस बार फॉर्म हम भेज रहे हैं, पूरा डेटा सबमिट कराएंगे किस पे, रूम्स वाले पेज पे। अब हमें सेलेक्ट में इस तरीके से डेटा नहीं दिखाना है, डेटा किस तरीके से दिखाना है वो अब हमें सोचना होगा। ठीक, दो ऑप्शन है आपके पास, आप यहाँ पे चाहो तो इनपुट फील्ड दे दो, या फिर जितना मैक्सिमम एडल्ट्स एक रूम में हैं, तो जो मैक्सिमम एडल्ट एक रूम में हो सकते हैं, यहाँ पे एक काम करते हैं, टेबल में आके देख लेते हैं। ये रिमूव्ड है, रिमूव्ड है, इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे फाइव है, नाइन एडल्ट्स रूम में मैक्सिमम हो सकते हैं, तो एडल्ट्स की वैल्यू मैक्सिमम कितनी हो सकती है, नाइन, और चिल्ड्रन टेन। ठीक, तो यहाँ पे हम उसको डायनेमिकली दिखाएंगे। ठीक है, ये जो ऑप्शंस हैं इनको हम डायनेमिकली दिखाएंगे PHP के थ्रू। सो एक और चीज़ हो सकता है, अगर आपको नहीं आती हो तो आप सीखने जा रहे हो, तो डॉलर यहाँ पे लिखेंगे G U E S T S underscore Q. अब हमें एक क्वेरी फायर करनी है, हमें करना क्या होगा, हमने कहा सेलेक्ट करो मैक्स को, मैक्स फंक्शन लगा रहे हैं मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करने के लिए एडल्ट में, एज यहाँ पे मैक्स अंडरस्कोर एडल्ट। हम इसको बस दो मिनट में समझा रहे हैं, पहले क्वेरी फिनिश कर लेते हैं। कॉमा लगा के मैक्स फंक्शन फिर से लगाएंगे, हमें चिल्ड्रन भी फेच करने हैं। फ्रॉम यहाँ पे टेबल का नाम, तो हमने कहा रूम्स में से फेच कर लेना जो भी मैक्सिमम वैल्यू होगी चिल्ड्रन वाले कॉलम में और एडल्ट वाले कॉलम में, उसको चुपचाप फेच कर लेना। फिर इसके बाद हम लगाएंगे वेयर। तो एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा इस तरीके से अलग अलग लाइन में कर लेते हैं, चीज़ें समझ में तो आए। यहाँ पे हमने कहा where status is equals to one and removed is equals to zero. Then इसकी क्वेरी को हमें फायर करना होगा, तो यहाँ पे काम कर सकते हो आप, इस पूरे को इस तरीके से ब्रैकेट में डाल दो, MySQL अंडरस्कोर क्वेरी फंक्शन को कॉल करो, डॉलर कॉन को अंदर पास कर देना, कॉमा लगा के यहाँ पे क्वेरी आ गई। ठीक, तो सारी चीज़ों को एक ही में हम लोगों ने एक बार में कर लिया। देन हमें फेच करना है, तो हमने कहा डॉलर गेस्ट, यहाँ पे रेस यानी कि रिजल्ट, MySQL fetch assoc dollar guest Q.
अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, हमने कहा फॉर लूप लगा दो इस बार एक, dollar I equals to one, dollar I less than equals to dollar guest res के, पहले हमें यहाँ पे एडल्ट के हिसाब से जो है प्रिंट कराना है, ठीक है, ऑप्शंस को अपने डॉलर आई प्लस प्लस। हमने कहा एको कर देना ऑप्शन दिस, यहाँ पे वैल्यू की जगह पे क्या होगा, डॉलर आई कर देंगे हम, एंड यहाँ पे भी डॉलर आई। तो ये वन से लूप शुरू होगा, जितने भी मैक्सिमम एडल्ट्स हैं वहाँ तक जाएगा। इसको हटा देते हैं, रिफ्रेश किया, इसको इंस्पेक्ट कर लेते हैं चुपचाप। Warning undefined array adult max adult, oh sorry max adult नाम से हम फेच कर रहे थे ना, नाउ, ठीक। देन सेम यही लूप लगेगा फिर से, PHP script open close, यहाँ पे डेटा इस बार हम फेच कर ही चुके हैं एक ही बार में क्वेरी से, बस यहाँ पे वैल्यू बदलनी है, इसको कर देंगे चिल्ड्रन, ठीक। तो इसकी वैल्यू मैक्सिमम टेन है, यहाँ पे टेन। अब इसको सबमिट कराने से पहले यहाँ पर हम एक इनपुट टैग और डालना चाहते हैं जो कि हिडन होगा। यहाँ पे लिख देते हैं चेक अवेलेबिलिटी। इसको सबमिट कराने पे देखते हैं डेटा कहाँ जाता है। ऐसे तो सबमिट होगा नहीं, डेट दे देना इस तरीके से सबमिट किया तो देखिए यहाँ पे गेट मेथड के थ्रू डेटा पूरा आ गया, ठीक है, यानी कि आपके यूआरएल में पूरा डेटा आ गया, सॉरी। तो इधर आ जाते हैं, अब आ जाइए आप रूम्स में, क्योंकि आपके पास सारा डेटा आ गया है, डेट आ गई है, चेक इन चेकआउट, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ नहीं आई है, सॉरी, चिल्ड्रन, और यहाँ पे इसका नाम देना पड़ेगा हमें, इस सेलेक्ट टैग का नाम दे देते हैं चिल्ड्रन, एंड यहाँ पे एडल्ट वाले में भी नाम देना होगा हमें एडल्ट। इधर आ जाते हैं रूम्स वाले पेज पे, सॉरी एजैक्स वाला था ये तो, ये रहा, एकदम ऊपर आ जाना, ये जो हेडर जहाँ पे है ना, इसके बाद। अच्छा एक सवाल मेरे पास अभी भी है कि आपको क्या लगता है कि हम इतनी आसानी से ये जो फ़िल्टर की लॉजिक है इसको क्यों लगा पा रहे हैं और इतनी वीडियो को एंड में क्यों बता रहे हैं? क्योंकि इससे पहले की जितनी भी सारी चीज़ें हमने बनाई है ना, हमने उसको इस अकॉर्डिंगली बनाया है कि कल को हमें उससे और अपग्रेड करना पड़े तो हमें ज़्यादा दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आप भी जब आप कोड लिखोगे तो आपको ये सोच के लिखना है कि हम जब भी कल को इसको और एक्सटेंड करेंगे, प्रोजेक्ट को और बड़ा करेंगे तो हमें दिक्कत नहीं हो, ठीक है। A B I L I T Y होगा, चेक अवेलेबिलिटी।
इंडेक्सेस अगर आप सही नहीं लिखोगे तो ये एग्जीक्यूट नहीं करेगा। अगर सेट है तो एक काम करना, पहले तो डेटा हम फिल्टर कर लेते हैं, dollar F R M underscore data is equals to filtration function को कॉल करके डॉलर अंडरस्कोर गेट को पास कर दूँ। हम यहाँ पे कुछ नए वेरिएबल्स लेने वाले हैं, ठीक। हमने कहा चेक इन अंडरस्कोर डिफ़ॉल्ट, जो चेक इन वाली इनपुट फील्ड है आपके इस रूम्स वाले कॉलम पेज पे, ये जो रूम्स वाला पेज है इसकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो क्या है, ब्लैंक है। वही चीज़ हमने लिख दी है बस एक वेरिएबल में। उसी तरीके से चेकआउट की जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो भी क्या है, ब्लैंक है। देन इसी तरीके से जो एडल्ट है उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी ब्लैंक ही होगी, और जो चिल्ड्रन है उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी क्या होगी, ब्लैंक होगी। हमने वही सारी चीज़ें लिख दी है बस, और कुछ नहीं किया। अब अगर हमें चेक अवेलेबिलिटी नाम का कोई इंडेक्स मिलेगा तो इन वैल्यूज़ को हम चेंज कर देंगे बस। तो हमने कहा इसको एक काम करो, कॉपी कर लो चुपचाप, पेस्ट कर दो। यहाँ पे ब्लैंक की जगह पे हम क्या लिख देंगे, डॉलर एफ आर एम डेटा का जो इंडेक्स है हमारे पास, चेक इन नाम का इंडेक्स हम भेज रहे थे, ये भेज दिया, कॉपी किया, पेस्ट किया, यहाँ पे स्पेसेस दे देते हैं सही से जिससे समझ में आए चीज़ें, चेकआउट कर दिया इसको, ये हो गया। तो इससे बदला ही क्या, तो देखिए बदलेगा क्या वो आपको अभी हम दिखाते हैं। आपको यहाँ पे सिंपली करना क्या होगा, एको कर देना है। जैसे यहाँ पे ये चेक इन है, यहाँ पे वैल्यू में आ जाना, PHP स्क्रिप्ट को ओपन कर लेना और इसके अंदर एको कर देना एक वेरिएबल जो आपने ऊपर लिया है, उसका नाम क्या है, चेक इन डिफ़ॉल्ट। ठीक, यही है चेक इन डिफ़ॉल्ट। इसी तरीके से इसको कॉपी कर लो, पेस्ट कर दो, यहाँ पे हो जाएगा ये चेकआउट डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट ये हो जाएगी। ट्राई करते हैं, देखते हैं ज़रा। अब एक काम करते हैं, इधर होम पे आ जाते हैं फिर से, और एक बार फिर से यहाँ पे हम चीज़ों को देते हैं। सबमिट किया, इधर आ गया, तो ये देखिए दो वैल्यूज़ आ गई हमारी। ठीक, देन इसके बाद हमें क्या करना होगा, इसी सेम लॉजिक को, बस ये जो कोड है इसी को उठा के हर जगह पे पेस्ट करना होगा। गेस्ट में आ जाएंगे हम, गेस्ट में भी सेम चीज़ पेस्ट कर दिया, बस इसको वैल्यूज़ वैल्यू में डालना है और इसकी जगह पे क्या लिखेंगे हम, एडल्ट लिख देंगे। कॉपी किया इसको फिर से पेस्ट किया, यहाँ पे लिख देते हैं चिल्ड्रन। रिफ्रेश करेंगे तो ये अगर यही चीज़ हम चेंज करके यहाँ पे भेज दें, मान लीजिए फाइव फाइव क्या नाइन कर देते हैं मैक्सिमम पूरा, इसको ट्वेंटी सिक्स कर देते हैं एक बार, देखते हैं ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी सेवन की बुकिंग हो पाएगी। सबमिट करो तो सिर्फ एक रूम दिख रहा। अगर इसको हम हटा दें तो सिर्फ तीन रूम दिख रहे हैं, क्योंकि चेक इन और चेक आउट की वजह से, ठीक है। तो अब ये भी काम करने लगा, ठीक। तो हमने यहाँ पे किया क्या, पहले समझ लेते हैं कि ये काम क्यों ही कर रहा है। तो उसका रीज़न क्या है, देखिए ऊपर इफ़ ब्लॉक अगर मिल रहा है तो हम इसकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है जो कि ब्लैंक रहती है उसको बदल देते हैं किससे, जो हम यहाँ पे पा रहे हैं अपने हेडर से, ठीक है। जो हेडर से हमें मिल रहा है वो हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं चुपचाप, ठीक, डिफ़ॉल्ट के तौर पे। और ये जो स्क्रिप्ट है ये नीचे कब लोड हो रही है, जब ऊपर का डेटा लोड हो जा रहा है तब। तो जब तक ये डेटा लोड हो रहा है इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट हो जा रही है, उसके बाद ये आपका फेच रूम्स वाला फंक्शन कॉल हो रहा, तभी आपका रूम पॉपुलेट हो रहा, ठीक। बाकी इसको आप चाहो तो ऐसे लिख दो, window dot on load equals to एक फंक्शन को कॉल करें जो कि आपका ये होगा, ये ऐसे भी काम करेगा। तो इस वीडियो में हम लोगों ने सीख लिया कि किस तरीके से जो रूम का फिल्ट्रेशन वाला हिस्सा है वो काम करता है, प्लस ये जो चेक बुकिंग अवेलेबिलिटी की लॉजिक के हिसाब से रूम फिल्टर करके दिखाना वो भी देख लिया, ठीक। तो आई होप आपको सारी वीडियो के जो भी चीज़ें हमने सिखाई है, सारे स्टेप्स आपको क्लियरली समझ में आए हों। इन केस कोई भी चीज़ रह गई होगी तो कमेंट में आप बता सकते हो, और अगर हाँ कोई एरर आएगी बीच में अभी भी इसमें तो हम इसको नेक्स्ट वीडियोस में कोई भी अगर आएगी तो उसमें डीबग करेंगे। सो, एक चीज़ एरर अभी जो हमें देखने को मिली है हाल ही में वो ये है कि जब हम इसको हम छोटा करते हैं मान लीजिए, एंड यहाँ पे ओपन करें लॉगिन पेज, तो लॉगिन पेज तो ठीक दिख रहा, ये रजिस्ट्रेशन वाला जो फॉर्म है हमारा वो सही नहीं दिख रहा। देखिए इसकी जो स्पेसेस हैं वो गड़बड़ हो गई है थोड़ी सी, तो इसको थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं एक मिनट। ये रहा। तो ये जो पैडिंग स्टार्ट ज़ीरो है हमने दी हुई है, ये इस डिवाइस में तो सही दिखेगा आपका। मान लीजिए इस लेवल के डिवाइस में आप देख रहे हैं या इस लेवल के डिवाइस में, देखिए ये सही दिख रहा है। ये जो स्पेसेस हैं उनकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत हमें देखने को मिल रही है। तो अगर हम इसको एक बार हटाने की कोशिश करें, ज़रा चेक करते हैं कैसा दिख रहा है ये।
तो आपको कुछ इस तरीके से आउटपुट देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे आप चाहो तो ये जो स्पैन टैग है इसको भी हटाना चाहो तो हटा लो, ठीक। तो अब अगर आप यहाँ पे रजिस्टर करना चाहोगे तो आपको कुछ इस तरीके से पोर्टल पूरा देखने को मिलेगा एंड लार्ज डिवाइसेस में ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो अब हमें सिर्फ एडमिन डैशबोर्ड पे काम करना है और किसी भी चीज़ पे नहीं, ठीक। तो thank you for watching the video, see you next time.